मैं टीच कर रहा हूँ आपके लिए इंटरनेशनल टैक्सेशन, वेटेज करीब करीब 20 मार्क्स की, एक चैप्टर टीच कर दिया था avoidance of the double taxation. उसके अंदर दो मेथड होते हैं, यूनिलेटरल और बाइलेटरल, दोनों को मैंने टीच कर दिया। बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए थे, जो 10 ईयर्स में क्वेश्चंस आए हैं वो भी मैंने आपके संग डिस्कस किए थे। इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है ट्रांसफर प्राइसिंग, वो मैं टीच कर रहा हूँ। ट्रांसफर प्राइसिंग का मतलब होता है जब भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस होता है बिटवीन द एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज, ऐसे एंटरप्राइजेज जो आपस में कहीं ना कहीं लिंक्ड हैं उनको कहा जाता है एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज, उनके बीच में इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन होता है। तो उस ट्रांजैक्शंस का सही प्राइस क्या होना चाहिए, इसको निकालने के प्रोविजंस ट्रांसफर प्राइसिंग चैप्टर में गिवन है। उस प्राइस को कहा जाता है ALP, arm's length price. Section 92 F में एएलपी की डेफिनेशन दे रखी है और एएलपी की जो डेफिनेशन है उसके हिसाब से प्राइस विच इज अप्लाइड और propose to be applied between persons other than associated enterprises in uncontrolled conditions. तो अनकंट्रोल्ड कंडीशंस में जो, जो एसोसिएटेड नहीं है उनके बीच में जो प्राइस अप्लाई किया जाता है या अप्लाई हो चुका है उसको कहा जाता है एएलपी, आर्म्स लेंथ प्राइस। तो एएलपी को निकालने के टोटल 5 मेथड्स होते हैं, comparable uncontrolled price method, resale price method, cost plus method, profit split method, transaction net margin method. और इन पांचों पे बेस मैंने क्वेश्चन करवा दिया था। एक ही असेसी के दो ट्रांजैक्शंस देखे जाते हैं, एक तो देखते हैं एसोसिएटेड के साथ और एक देखते हैं नॉट एसोसिएटेड के साथ। जो एसोसिएटेड ट्रांजैक्शंस नहीं होता है उससे हम शुरुआत करते हैं और वो सारे टर्म्स एंड कंडीशंस हम एडॉप्ट करते चले जाते हैं जो एसोसिएटेड के साथ थे। तो अगर वही टर्म्स कंडीशंस पर ट्रांजैक्शंस नॉट एसोसिएटेड के संग हुआ होता तो जो प्राइस निकल के आता है उसको कहा जाता है एएलपी। यही हमने पहले में किया, यही दूसरे में किया, ये तीसरे में किया। प्रॉफिट स्प्लिट डिफरेंट तरीके का होता है थोड़ा, क्योंकि दो या दो से ज्यादा लोग मिलके जब किसी तीसरे को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं तो वहां लगता है profit split method. Transactional net margin method तब लगता है जब आपके पास कोई रेफरेंस के लिए दूसरा ट्रांजैक्शन होता ही नहीं है, सारा का सारा जो ट्रांजैक्शंस होता है वो एसोसिएटेड के साथ ही होता है, तो अब रेफरेंस के लिए आपके पास दूसरा नहीं है, तो मार्केट में जो सिमिलर ट्रांजैक्शंस हो रहा होगा। इसलिए मैं कहता हूं कि फिफ्थ मेथड में जो टी एन एम एम होता है इसके अंदर एक तरीके से जो फेयर मार्केट वैल्यू होती है उसमें एडजस्टमेंट करने के बाद उसी को ए एल पी मान लिया जाता है। इसको टीच करने के बाद मैंने ये कहा था कि जो आप में इनमें से मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड होगा वो मेथड लगाया जाएगा। एक ट्रांजैक्शन पे एक से ज्यादा मेथड नहीं लग सकता है, एक्ट में लिखा हुआ है जो मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड होगा। इन पांच में से आपको ट्रांजैक्शंस की नेचर देखनी पड़ेगी और ये डिसाइड करना पड़ेगा which method is the most appropriate, उसके अकॉर्डिंग एएलपी निकाली जाएगी। लेकिन जब आप उस मेथड को लगा के एएलपी निकालते हो तो आपकी 6 या 6 से ज्यादा एएलपी निकल के आती हैं, 6 और मोर देन 6 एएलपीज।
छह या छह से ज्यादा एएलपी अगर निकल के आती हैं तो उस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ तक मैंने आपके लिए टीच कर दिया था। तो मैंने कहा था एक डेटा सेट बनाया जाएगा और वो असेंडिंग ऑर्डर में बनाया जाएगा। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब ये हो गया कि जितनी भी आपके लिए एएलपी निकल के आई थी उनको बढ़ते हुए क्रम में लिखोगे, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा जाएगा, उसको कहा जाता है असेंडिंग ऑर्डर। और फिर आप निकाल लोगे नंबर ऑफ एंट्रीज कितनी थी। जैसे मैंने जो एग्जाम्पल लिया था वो टेन का मेरे ख्याल से लिया था, उसमें देख लेना नंबर ऑफ एंट्रीज कितनी थी। इसके दो परसेंटाइल निकालोगे, एक तो निकालोगे थर्टी फिफ्थ परसेंटाइल और दूसरा निकाला जाएगा सिक्सटी फिफ्थ परसेंटाइल। परसेंटाइल निकालने के रूल भी मैंने बता दिए थे। जो नंबर ऑफ एंट्रीज होगा उसका जब थर्टी फिफ्थ परसेंट निकालेंगे, एएलपी का नहीं नंबर ऑफ एंट्रीज का निकालेंगे थर्टी फिफ्थ परसेंटाइल, उसको कहेंगे थर्टी फिफ्थ परसेंटाइल, और सिक्सटी फिफ्थ परसेंटेज निकालेंगे उसको कहा जाएगा सिक्सटी फिफ्थ परसेंटाइल, और इसको कहा जाता है एएलपी रेंज। जो आप, आप निकालोगे परसेंटाइल, अगर वो फ्रैक्शन में निकल के आता है, जो इमीडिएट नेक्स्ट होल नंबर होता है उस पर जो वैल्यू होती है उसको कहा जाएगा थर्टी फिफ्थ परसेंटाइल या सिक्सटी फिफ्थ परसेंटाइल, थर्टी फिफ्थ या सिक्सटी फिफ्थ के अंदर। लेकिन जो आपने थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स, सिक्सटी फाइव निकाला, वो होल नंबर अपने आप में होल नंबर निकल के आता है, तो उस नंबर पर जो वैल्यू होती है और इमीडिएट नेक्स्ट होल नंबर पर जो वैल्यू होती है उसके अर्थमेटिकल मीन को ले लिया जाता है। तो अगर फ्रैक्शन होगा तो इमीडिएट नेक्स्ट होल नंबर को ले लेंगे, और अगर होल नंबर होगा उस होल नंबर पर जो वैल्यू होगी और इमीडिएट नेक्स्ट होल नंबर पर जो वैल्यू होगी उनका निकाल लेंगे अर्थमेटिकल मीन, और उसके अकॉर्डिंग हम एक रेंज निकाल लेते हैं एएलपी रेंज। और अगर इस रेंज के अकॉर्डिंग आपका एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस है जिसपे आपने वास्तव में ट्रांजैक्शन किया था, अगर वो ट्रांजैक्शन एएलपी रेंज के अंदर फॉल कर रहा है तो फिर आपकी इनकम में किसी भी तरीके का एडजस्टमेंट्स नहीं किया जाएगा। जो आपका एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस होगा उसी को एएलपी मान लिया जाएगा, मतलब आपने सही प्राइस पर ट्रांजैक्शन किया था और आपकी इनकम में किसी भी तरीके का एडजस्टमेंट्स नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर जो आपका ट्रांजैक्शन था वो इस रेंज से बाहर चला जाता है, इस रेंज के अंदर फॉल नहीं करता है, मतलब जो एएलपी की इतनी बड़ी रेंज दे रखी थी यहाँ से लेके यहाँ तक की, उससे बाहर आपका ट्रांजैक्शन चला गया, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपकी एएलपी के लिए निकाला जाएगा। तो अब एएलपी कितनी निकल के आएगी, उसको कहा जाता है मीडियन। मीडियन का मतलब ये होता है फिफ्टियथ परसेंटाइल। लेकिन ये तभी जरूरत पड़ेगी निकालने की जब एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस होगा वो एएलपी रेंज से बाहर चला जाएगा, तो मीडियन निकालेंगे और मीडियन का मतलब होता है फिफ्टियथ परसेंटाइल। और फिफ्टियथ परसेंटाइल का निकालने का तरीका भी सेम होगा। अगर फ्रैक्शन निकल के आएगा तो जो नेक्स्ट इमीडिएट होल नंबर होगा उस पर जो वैल्यू होगी उसको मीडियन बोल देंगे, और अगर होल नंबर निकल के आएगा तो उस पर जो वैल्यू होगी और इमीडिएटली नेक्स्ट होल नंबर पर जो वैल्यू होगी उसका जो अर्थमेटिकल मीन होगा उसके लिए कहा जाएगा फिफ्टियथ परसेंटाइल।
तो ये तब लगाते हैं जब most appropriate method, most appropriate method, इस मेथड को लगाने के बाद आपकी छह या छह से ज्यादा एएलपी निकल के आती है। लेकिन अगर आपकी लेस देन सिक्स एएलपी निकल के आती हैं तो क्या किया जाएगा? लेस देन सिक्स एएलपीज निकल के आती हैं, मतलब दो तीन चार पांच तक एएलपी निकल के आती हैं, उस केस में क्या किया जाएगा? डेटा सेट तो तभी बनाया जाएगा जब छह या छह से ज्यादा होती हैं। तो इस केस में सिंपली अर्थमेटिकल मीन ले लिया जाता है, arithmetical mean of all ALPs. जितनी भी एएलपी होंगी उनका सिंपली अर्थमेटिकल मीन ले लो और वो एएलपी निकल के आ जाती है। मतलब सपोज करते हैं एक ट्रांजैक्शन पे हमने कंपेरेबल अनकंट्रोल्ड प्राइस मेथड लगाया, ये मेथड उसके लिए अप्रोप्रिएट था, बिल्कुल ठीक मेथड था, और हमने एएलपी वन निकाली तो वो निकल के आती है दो सौ रुपए। फिर हमने एएलपी टू निकाली, वो निकल के आती है दो सौ दस रुपए। फिर हमने निकाली एएलपी थ्री, वो निकल के आती है दो सौ बीस रुपए या दो सौ तीस रुपए मान लेते हैं निकल के आई। अब इस मेथड लगाने से तीन और छह से कम एएलपी हैं तो इस केस में एएलपी को कैसे निकाला जाएगा? तो वो कहते हैं एएलपी इज इक्वल टू हो जाएगी ALP one plus ALP two plus ALP three divided by three. Arithmetical mean ले लो, मतलब एवरेज ले लो, तो ये हो जाएगा छह सौ चालीस। छह सौ चालीस करेंगे तो हमारी राउंड फिगर नहीं आएगी, इसके लिए हम यहाँ पे ले लेते हैं बीस, तो कम से कम हमारा एक फ्रैक्शन में नहीं आएगा, तो ये छह सौ तीस हो जाएगा। कैलकुलेशन इजी करने के लिए मैं काम कर रहा हूं, तो ये निकल के आ जाएगा दो सौ दस, तो दो सौ दस के लिए अर्थमेटिकल मीन आ गया, इसके लिए एएलपी मान लिया जाएगा एएलपी। लेकिन इसमें एक बात आपको, आप मुझसे जरूर पूछोगे, और वो ये पूछोगे सर यहाँ पे तो एएलपी की रेंज दे रखी थी ऊपर वाले में, इसमें एएलपी की रेंज नहीं दे रखी है, इसमें सीधे सीधे आपने दो सौ दस कर रखा है। सपोज करते हैं एक ए लिमिटेड है और एक बी इनकॉर्पोरेशन है, मेरे क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझना जो मैं डिजाइन कर रहा हूं, और ये एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज है ए लिमिटेड का आपस में, इनके बीच में ट्रांजैक्शंस होता है। गुड्स के लिए ट्रांसफर किया गया, ए ने क्या किया, गुड्स के लिए बेचा और यहां से यहां से गुड्स के लिए बेचा और यहां से पेमेंट रिसीव हुआ, ए इनकॉर्पोरेशन ने पेमेंट दिया ए के लिए। अब जो आपका पेमेंट मिला वो पेमेंट मिलता है सपोज करते हैं दो सौ रुपए का, और एआरपी हमने निकाली दो सौ दस रुपए। इसको मैं अब बोलूंगा एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस।
एटीपी जिसपे आपका वास्तव में ट्रांजैक्शन हुआ वो आपका था दो सौ रुपए और होना चाहिए था दो सौ दस पे। तो आप कहोगे भैया आपने कम पैसा क्यों रिसीव किया, हम आपकी इनकम दस रुपए से बढ़ा देंगे। बिल्कुल आप टेन रुपीज से बढ़ाओ, लेकिन सवाल ये उठता है कि जब आपने यहाँ पे एक रेंज दे रखी थी एएलपी की, तो यहाँ पे उसको थोड़ा बहुत माफी क्यों नहीं मिलनी चाहिए? मैं आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछता हूँ, सपोज करते हैं 200 की जगह उसने यहाँ पे 208 रुपए का ट्रांजैक्शन किया था, जो उसने रुपीज रिसीव करे थे वो 208 रिसीव करे थे, इसको करोड़ में मान लो, क्या फर्क पड़ता है, हम रुपीज में मान लें, और एएलपी 210 की थी। अब वो ये कहता है कि भाई साहब आप तो बेईमानी कर रहे हो, जो आपको 210 रिसीव करना चाहिए था वो आपने 208 रिसीव किया है, आपने कम पैसा एसोसिएटेड से आपने कम पैसा लेके एनडीएम वाली इनकम को कम किया है। तो क्या एक दो रुपए का डिफरेंस दो लोगों के प्राइस में पॉसिबल नहीं है? यही तो मैं रेंज में समझा रहा था ऊपर। अगर सपोज करते हैं, मैंने कल भी एग्जाम्पल लिया था, ये वाला पेन अगर मैं सपोज करता हूँ मार्केट में ये पेन दस हजार रुपए का मैं लेके आता हूँ, मैं अपने फ्रेंड के पास जाके बोलता हूँ कि बताओ ये पेन कितने का आया होगा। अगर वो देखने के बाद कहता है कि ये पेन सौरभ होगा छह हजार रुपए का, तो मुझे एकदम से गुस्सा आ जाएगा और मैं इस बात को जस्टिफाई करूँगा कि ये पेन दस हजार रुपए का है। मैं कहूँगा तुम्हें ये पेन छह हजार रुपए का लग रहा है, देखो कंपनी कौन सी है, इस पे क्या लिखा हुआ है, इस पे देखो माइक्रोसॉफ्ट लिखा हुआ है, इसके फीचर्स पता है, इसमें बटन्स दे रखे हैं आगे, इसके पीछे इरेजर दे रखा है। मैं ऐसी ऐसी बातें बोलूँगा कन्विंस करने के लिए, क्योंकि मुझे लगता है डिफरेंस ज्यादा है और ये उसने गलत बोला है। लेकिन अगर वो देख, पेन देखने के बाद कहता है सौरभ मेरे ख्याल से नौ सौ साढ़े नौ, साढ़े नौ हजार रुपए के आसपास पेन होना चाहिए, नौ सौ साढ़े नौ हजार रुपए के, हालाँकि मैंने दस हजार रुपए का पेन लिया था। अब मेरा रिएक्शन डिफरेंट हो जाएगा। अब मैं बोलूँगा यार तुमने बिल्कुल सही बता दिया, तुम्हें बहुत अच्छी जान पहचान है चीजों की। अभी भी पांच सौ छह सौ रुपए का डिफरेंस उसने बताया है, but he is very close. इस क्लोज को हम ये मान लेते हैं एक्यूरेसी। आप, आप भी जब कोई चीज घर पे लेके आते हो, जब भी मार्केट से शॉपिंग करके लेके आते हो, तो पहले प्राइस टैग छुपा देते हो। जो भी आपके घर के आसपास के रिलेटिव्स होते हैं या भाई बहन होते हैं, उनसे पूछे बता कितने का लेके आया हूं मैं। आप ये कोशिश जानने की करते हो कि जितने का मैं ले, और खासतौर से महँगी चीज होगी तो ये जानने की बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है कि हम ठग तो नहीं आए कहीं, और आप उसका प्राइस टैग छुपा के लोगों से ये पूछते बता कितने का होगा, और वो अगर कम बताते हैं तो आप एकदम से ऐसा लगता है कि यार इसने क्या बता दिया, मतलब एक्यूरेट बता देता तो आपको लगता है चलो thank God हम बच गए, जितने का हमने सोचा था उतने की चीज ये वाली चीज है। तो 208 रुपए का ट्रांजैक्शन किया और 210 रुपए का है, तो सरकार से हम ये कहते हैं कि सरकार ये बताओ कि ये 208 रुपए और 2 रुपए के डिफरेंस आदमी ने बेईमानी करी, बेईमानी करता ज्यादा की बेईमानी करती। तो इसीलिए यहाँ पे जो आपका वेरिएशन एक्सेप्ट किया गया है।
ऊपर रेंज निकाली गई थी क्योंकि यहाँ पे डेटा सेट नहीं बनाया गया, तो यहाँ तीन परसेंट का वेरिएशन एक्सेप्टेड है। हालाँकि होलसेल का अगर होगा, होलसेल में चीजों को ट्रांजैक्शन किया जा रहा है तो फिर वन परसेंट का वेरिएशन देखा जाएगा, लेकिन अगर होलसेल का नहीं है तो तीन परसेंट का वेरिएशन देखा जाएगा और three percent of the actual transaction price देखा जाएगा। तो पहले हम ये देखेंगे 208 का थ्री परसेंट कितना निकल कर आता है, 6.24 निकल के आया। और जो डिफरेंस दे रखा है वो कितना दे रखा है, वो केवल दो रुपए डिफरेंस दे रखा है। सरकार ने सिक्स रुपीज ट्वेंटी फोर पैसे तक का डिफरेंस वेरिएशन एक्सेप्ट कर लिया है। अगर एएलपी और एक्चुअल ट्रांजैक्शंस के बीच में छह रुपए चौबीस पैसे तक का डिफरेंस होता, मतलब एएलपी अगर सपोज करते हैं 210 की जगह 214 रुपए भी निकल के आई होती, तो 208 और 214 में डिफरेंस होता छह रुपए का, ये छह रुपए चौबीस पैसे से कम है, तो फिर आप ही के प्राइस को, मतलब जो 208 रुपए है इस केस में एएलपी माना जाएगा 208 रुपए के लिए, 210 रुपए के लिए एएलपी नहीं माना जाएगा। ऊपर वाले केस में हमने डेटा सेट बना के एएलपी की रेंज निकाल दी थी, हमने कहा था यहाँ से लेके यहाँ तक एएलपी की रेंज है, अगर आपका एक्चुअल प्राइस इसके बीच में फॉल करता है तो आप ही के प्राइस को एएलपी मान लेंगे। लेकिन यहाँ पर डेटा सेट जब छह और छह से कम एएलपी है, सॉरी छह, छह, छह से कम नहीं, लेस देन होना चाहिए, छह से कम एएलपी है, तो यहाँ पे कोई भी हमारे पास एक रेंज नहीं आई है, एक ही एएलपी अर्थमेटिकल मीन लेके आई 210, तो यहाँ पे सरकार ने कहा हम इसका वेरिएशन दे देते हैं, तीन परसेंट का वेरिएशन हम एक्सेप्ट कर रहे हैं एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस का, और होलसेल में होगा तो वन परसेंट माना जाएगा। तो जब भी छह से कम एएलपी निकल के आएँगी तो पहले तो आप अर्थमेटिकल मीन निकाल के सही एएलपी निकाल लोगे, उनकी एएलपी निकल के कितनी आती है, फिर एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस देखोगे है कितना, उस ट्रांजैक्शन प्राइस का आप निकालोगे थ्री परसेंट, जैसे इस एग्जाम्पल में निकल के आया सिक्स पॉइंट टू फोर। फिर आप दोनों का डिफरेंस निकालोगे 210 माइनस दो सौ आठ, दो सौ दस माइनस दो सौ आठ, वो केवल दो रुपए। अगर वो दो रुपए जो डिफरेंस निकल के आया वो वेरिएशन के अंदर है, मतलब आपके प्राइस और एक्चुअल प्राइस के अंदर डिफरेंस 6.24 से कम का है, तो आप पे एएलपी के प्रोविजंस एप्लीकेबल नहीं होंगे, आप ही के प्राइस को एएलपी मान लिया जाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ये मानूं इस एग्जाम्पल के अंदर जो एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस था वो सपोज करते हैं दो सौ रुपए था, तो हम क्या करेंगे, हम दो सौ रुपए का निकालेंगे थ्री परसेंट और वो निकल के आएगा हमारे लिए छह रुपए, और वो निकल के आएगा हमारे लिए छह रुपए। और फिर हमने डिफरेंस देखा, डिफरेंस कितना होगा, दो सौ चौदह माइनस टू हंड्रेड फोर्टीन निकाला था मैंने ऊपर एएलपी, 210 निकाली थी एएलपी, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा 210 माइनस 200 और ये 10 निकल के आया।
अब जब एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस आपने 200 लिया तो 200 का 3% छह रुपए निकल के आया, लेकिन जो डिफरेंस एएलपी और एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस के बीच में 10, मतलब जो एक्सेप्टेड वेरिएशन था उसको भी क्रॉस कर गई एएलपी, उससे भी ज्यादा है, 6 से ज्यादा है। तो इस केस में एएलपी के, एएलपी को, आपके प्राइस को एएलपी नहीं माना जाएगा, 210 को ही एएलपी माना जाएगा, and income will be increase by rupees. अब कितने से? 10 रुपए का डिफरेंस है, बाई रुपीज 10, इनकम को 10 रुपए से इंक्रीज कर दिया जाएगा, डिफरेंस 10 रुपए का है। तो अच्छे तरीके से याद कर लेना, डेटा सेट वाला क्वेश्चन तो कम आता है पेपर के अंदर क्योंकि बहुत सारी एएलपी होती हैं, लेकिन 10 इयर्स के क्वेश्चंस करवाऊँगा, 2 या 2 से ज्यादा एएलपी वाला क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। इस तरीके से करेंगे, मैं आपको पढ़वा देता हूं बेटा उस चीज के लिए, ध्यान से देखो जो एक्ट में लिखा हुआ है, ध्यान से बेटा। तो उन्होंने क्या कहा, पहले जो आपका था 6 और मोर देन 6, ये तो लास्ट क्लास में पढ़वा दिया था मैंने, thirty fifth percentile within the range निकाल लेंगे और आउटसाइड होगा तो मीडियन निकाला जाएगा, ये तो सब मैंने लास्ट क्लास में बता दिया था। लेकिन यहाँ पे हम बात करते हैं अगर 6 से कम एएलपी है, लेस देन 6 एएलपी है, तो उन्होंने ये बोला कि अगर कम होंगी तो हम अर्थमेटिकल मीन निकालेंगे। The arm's length price shall be the arithmetical mean of all the values included in the data set. तो जितने भी आपके उसके अंदर 5 तक जो भी हैं उनका अर्थमेटिकल मीन निकाल लोगे, उसको एएलपी बोल दिया जाएगा अगर 6 से कम एएलपी निकल के आती है। लेकिन उन्हें यहाँ वेरिएशन देना था तो एक्ट में लिखा गया कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे रहे हैं कि वो नोटिफिकेशन निकाले और उसमें ये बताए कितना वेरिएशन एक्सेप्टेड है, लेकिन किसी भी केस में वो 3% से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। Provided that if the variation between the arm's length price to determine and price at which the international transaction has actually been undertaken. तो ये तो हो गया ALP, difference between the ALP <coughs> price at which the international transaction has been taken, ये हो गया मेरे हिसाब से एटीपी, जिसको मैं एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस बोलता हूं। तो इन दोनों का difference does not exceed such percentage. अब सच को डिफाइन नहीं किया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा गया आप बताओ, लेकिन not exceeding 3% of the latter. तो लेटर का मतलब ये हो गया बाद वाला एटीपी का 3%, एएलपी और एटीपी बाद में कौन सा लिखा हुआ एटीपी, तो 3% लगाना है, वो एएलपी का नहीं देखना है, वो एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस का देखना है, बाद वाले का देखना है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा गया कि आप बताओ कितनी परसेंटेज आप एक्सेप्ट करोगे, लेकिन वो किसी भी केस में 3% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, as, as may be notified by the central government in the official gazette. तो वो कहते हैं आप नोटिफिकेशन निकाल दो, नोटिफाइड का मतलब कितना आप मानना चाहते हो, लेकिन 3% से ज्यादा का वेरिएशन एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो 2017 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन 50 निकाला। ये नोटिफिकेशन आपको याद नहीं करना है और इसमें लिख दिया गया अगर होलसेल ट्रेडिंग होगी तो 1% का वेरिएशन एक्सेप्ट होगा और बाकी सारे केसेस में 3% का होगा। तो अगर आपके एग्जाम के अंदर किसी भी तरीके का क्वेश्चन आता है, जब तक होलसेल नहीं लिखा होगा तब तक 3% ही केवल माना जाएगा।
तो एक छोटा सा क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर से मैंने दे रखा है, इसमें बस यही पूछा गया एएलपी, इसमें एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस तो दे नहीं रखा है, बस इसमें एएलपी पूछी गई है, एएलपी निकाल दो और पांच प्राइस दे रखे हैं hundred, one zero two, ninety, one hundred ten, one one five. अब ये पांच प्राइस हैं, लेस देन सिक्स हैं, तो अर्थमेटिकल मीन निकाल दो, इनको टोटल करके पांच से डिवाइड कर दिया, एक सौ तीन दशमलव चार जीरो आ गया। हाँ, अगर इसमें एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस भी दे रखा होता और तब आपसे पूछा जाता तो पहले एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस का आप निकालते थ्री परसेंट और फिर इनके बीच का डिफरेंस देखते और डिसाइड करते कि हमें एएलपी के प्रोविजंस को अप्लाई करना है या एएलपी के प्रोविजंस को अप्लाई नहीं करना है। तो प्रैक्टिकल पोर्शन हमारा एक तरीके से खत्म हो गया। मैंने पांचों मेथड्स निकालना भी सिखा दिए। अगर एक मेथड लगा के एक से ज्यादा एएलपी आती हैं, जो दो केस बनके तैयार हो रहे हैं, पहला केस हमारा तैयार हो रहा है उसको कहा जा रहा है छह या छह से ज्यादा एएलपी और लेस देन सिक्स, वो भी दोनों करवा दिए। अब करते हैं कुछ मजेदार सेक्शन जो पेपर में बहुत ज्यादा आती हैं। देखो सेक्शन 92 से शुरू होता है, 92 के बाद आता है 92 ए, फिर आता है 92 बी, फिर आता है 92 बी ए और फिर आता है 92 सी। अभी तक जो हम सेक्शन पढ़ रहे थे वो 92 सी था। जो मेथड्स दे रखे हैं कंप्यूट करने के वो 92 सी में दे रखे हैं। 92 सी एक बार दोबारा भी करवाऊंगा जब मैं 92 सी में आऊंगा। इस मेथड्स जो पांच दे रखे हैं वो भी है, वो कैसे अप्लाई किए जाएंगे ये भी साथ में है, और अगर मोर देन वन एएलपी है तो अभी क्या करेंगे वो भी इसी के अंदर दे रखा है, मोर देन वन एएलपी। हालांकि इसके दो केस फर्दर बना दिए जाएंगे, मोर देन वन एएलपी के भी दो केस बन जाएंगे, एक तो बन जाएगा लेस देन सिक्स और एक बन जाएगा सिक्स और मोर, जो कि 92 सी के अकॉर्डिंग हमने सारा कर लिया। 92 सी के बाद की कहानी मैं बाद में बताऊंगा, 92 सी के बाद क्या क्या होता है, 92 सी ए आता है, reference to transfer pricing officer वगैरह, लेकिन पहले हम इतने सेक्शंस को निपटा लेते हैं जो यहां से लेके यहां तक है। 92 के अंदर यह बताया गया है कि, और एक आखिरी सेक्शन में और लिख दूं जो सबसे आखिरी में आता है 92 एफ, ये डेफिनेशंस का सेक्शन है, जितनी भी डेफिनेशंस हैं वो इसमें दे रखी हैं, लेकिन हमें एक डेफिनेशन से खास तौर से मतलब है, एएलपी से मतलब है। तो अब यहाँ पे जो पांच सेक्शंस हम कर लेंगे तो हम काफी सेफ जोन में आ जाएंगे। इन पांच सेक्शंस में से आपको चार नंबर का डेफिनेटली मिलेगा हंड्रेड परसेंट। 92 ये बताता है कि एएलपी कब एप्लीकेबल होगा, applicability of, applicability of ALP. ALP कब निकालना जरूरी होगा ये 92 में बताया गया है। फिर 92 ए में बताया गया है definition of the associated enterprises. Associated enterprises की डेफिनेशन क्या होती है। हालांकि 92 एफ में भी बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, लेकिन वो छोटी-छोटी सी डेफिनेशंस हैं जो अपने आप में एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है, उसको एक डेडिकेटेड सेक्शन से बनाया गया 92 ए के अंदर, और 92 बी में दे रखा है डेफिनेशन ऑफ इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन।
सर सेक्शन याद करना जरूरी है, मैं 10 इयर्स करवाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, हाँ जी सर बहुत ज्यादा जरूरी है। और 92 बी ए होता है, इसका नाम होता है स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन। तो अगर ये आज आप पढ़ लेते हो मेरे साथ तो एक बहुत बड़े सेफ जोन में आप आ जाओगे, पेपर पास करने के करीब आ जाओगे। 92 एप्लीकेबिलिटी एएलपी कब निकालना जरूरी हो जाएगा, 92 A definition of the associated enterprises, ये खास तौर से स्पेशल सेक्शन है, पेपर में बहुत आता है। 92 B definition of the international transactions, और सबसे आखिर में दे रखा है 92 B A specified domestic transactions, और फिर 92 सी में होता है methods to compute the ALP, जो पिछली क्लास में किया, जो अभी तक किया, वो सबको 92 सी में दे रखा है। तो 92 क्या कहता है, 92 ये कहता है कि जब भी आपका इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में इनकम निकाली जाएगी, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन होना जरूरी है, और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में जब भी एएलपी निकाली जाए, जब भी आपका इनकम रिसीव हो रही है आपके लिए, मैं करके दिखाता हूं, पढ़ा के दिखाता हूं मैं आपके लिए, देखो क्या लिखा हुआ है मेथड्स के बाद 92 से, फिर ऑर्डर में दे रखी हैं सारे सेक्शंस मैंने यहां से बेटा। वो कहते हैं any income arising from an international transaction shall be computed having regard to the ALP. वो कहते हैं अगर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन हो रहा है तो आपको एएलपी निकाल के चेक करना ही पड़ेगा कि वो ट्रांजैक्शंस एएलपी पे हुआ है या नहीं। तो अगर सपोज करते हैं मैं और आपस में ट्रांजैक्शंस करते हैं तो एएलपी नहीं लगाई जाएगी, डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस पे एएलपी नहीं लगाई जाती। डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस में अगर कहीं इस तरीके की चीटिंग करी भी जाती है, जैसे 48 टू का एग्जाम्पल लिया था तो फेयर मार्केट वैल्यू वर्ड लिखा हुआ है, वहां पे एएलपी वर्ड नहीं लिखा हुआ। याद करो लास्ट क्लास जब मैंने एएलपी शुरू करी थी निकालना, तो मैंने एक एग्जाम्पल 48 टू का भी लिया था, पेमेंट टू स्पेसिफाइड पर्सन। मैंने कहा था मैं अपने भाई से गुड्स खरीदता हूं और पेमेंट करता हूं और फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा का पेमेंट कर देता हूं, अपनी इनकम को कम कर लेता हूं, अपने भाई की इनकम को बढ़ा देता हूं। इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा? इसका इंपैक्ट बेटा मैंने ये बताया था, इंपैक्ट ये पड़ेगा, मैं 30% वाले स्लैब में हूं, मैं ज्यादा टैक्स बचाता हूं, मेरा भाई 20% वाले स्लैब में है, वो कम टैक्स पे करता है, तो नेट फैमिली में जो टैक्स होता है वो टैक्स हम बचा लेते हैं इस ट्रांजैक्शंस के थ्रू। लेकिन वहां पे वर्ड लिखा हुआ था फेयर मार्केट वैल्यू। अगर आप इंटर में ढंग से पढ़ के आए हैं तो इंटर में जब भी टैक्स बचाने की कोशिश की जाती है वहां पे एफएमबी के प्रोविजंस लगा दिए गए थे, फेयर मार्केट वैल्यू के प्रोविजंस लगा दिए गए थे। इनकम टैक्स में हर जगह लिखा हुआ एफएमबी से कंपैरिजन करेंगे।
लेकिन एएलपी से कंपैरिजन तभी किया जाएगा जब आपका इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस होगा, तो एफएमबी नहीं देखेंगे, एएलपी देखेंगे। और ये बात मैंने लास्ट क्लास में भी कह दी थी कि बेटा एएलपी जो होती है मोर साइंटिफिक है, मोर लॉजिकल है than the FMV. FMV market में कहीं भी सिमिलर ट्रांजैक्शंस हो रहा है, हम उसको बोल सकते हैं फेयर मार्केट वैल्यू, जो उस समय मार्केट में प्राइस प्रिवेल कर रहा है। मार्केट का प्राइस हमेशा डिफरेंट हो सकता है, लेकिन एक ही आदमी के दो ट्रांजैक्शंस लिए जाते हैं, one with associated, other with not associated, और नॉट एसोसिएटेड को मान लेते हैं हम एएलपी। कितना लॉजिकल लग रहा है, उसी आदमी के दो ट्रांजैक्शंस लिए जा रहे हैं। तो इंटरनेशनल में लोग ये कहते हैं पूरे वर्ल्ड में कि फेयर मार्केट वैल्यू का कंसेप्ट नहीं होना चाहिए, तो सारे कंट्रीज, ज्यादातर कंट्रीज एएलपी के प्रोविजंस पे चलते हैं। तो हमने अपने 92 में भी लिख दिया कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे हम एएलपी निकालेंगे, एएलपी को देख के इनकम, इनकम कंप्यूट की जाएगी। फिर उन्हें समझ में आया कि इनकम की बात नहीं है, खर्चे भी तो एएलपी पे देखने चाहिए, खर्चे भी तो एएलपी पे देखने चाहिए, जो भी आपने एक्सपेंडिचर किया है या जो भी आपने इंटरेस्ट पे किया है, इसको भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के अंदर ये भी तो एएलपी पे देखना चाहिए। याद करो मैंने पहली क्लास में कहा था केवल इनकम ट्रांजैक्शंस एएलपी पे नहीं होगा, जो एक्सपेंडिचर वाला होगा वो भी एएलपी पे देखा जाएगा। मैं चाहूँगा इस बात को मैं एक बार फिर बताऊँ, मैंने यहाँ पे लिखा ए लिमिटेड और यहाँ पे लिखा बी इनकॉर्पोरेशन, ये यूएसए का इनकॉर्पोरेशन है और ये हमारे लिए एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस है। मैंने यहाँ से कहा कि गुड्स के लिए बेचा गया, गुड्स के लिए यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफर किया गया, गुड्स के लिए ट्रांसफर किया गया और यहाँ से पेमेंट रिसीव किया गया। इसको ध्यान से देखना। अब मेरे एरो देखना, गुड्स यहाँ पे बेची जा रही हैं और पेमेंट यहाँ पे रिसीव किया जा रहा है। अब बताओ इस पेमेंट को रिसीव करने से इनकम बढ़ेगी या कम होगी? इनकम बढ़ेगी। तो इनकम निकालते समय हम ये देखेंगे जो पेमेंट हमने रिसीव किया वो एएलपी के रेस्पेक्ट में रिसीव किया या नहीं किया, हम इस, इस ट्रांजैक्शंस की एएलपी निकालेंगे। लेकिन सेम मैं दूसरा ट्रांजैक्शन अगर यहाँ पे लेता हूँ, मैंने यहाँ लिमिटेड लिखा और यहाँ पे बी इनकॉर्पोरेशन लिखा और गुड्स के लिए मैंने कहा खरीदा गया, मैंने कहा गुड्स को यहाँ से यहाँ तक खरीदा गया, तो दो लाइन में बना देता हूँ और मैं एरो लगाता हूँ गुड्स को खरीदा गया और पेमेंट को दिया गया। तो यहाँ से गुड्स के लिए खरीदा गया और यहाँ पे मैंने लिख दिया पेमेंट के लिए दिया। अगर सपोज करते हैं 10 लाख रुपए की गुड्स थी और जो पेमेंट लिया गया वो केवल 9 लाख रुपए का लिया गया, तो इनकम वाली इनकम को कम, इंडिया वाली इनकम को कम किया गया, इसलिए एएलपी के प्रोविजंस लगेंगे। अब गुड्स के लिए हमने खरीदा, जो गुड्स हमने खरीदी वो 10 लाख रुपए की गुड्स हमने खरीदी, लेकिन जो हमने पेमेंट दिया वो हमने 11 लाख रुपए का पेमेंट दे दिया। अब हमने ज्यादा पेमेंट दे दिया, जिसकी एएलपी 10 लाख रुपए थी, हमने जो होनी चाहिए थी वो 11 लाख, तब भी तो हमने अपनी इनकम कम कर ली।
तो उन्होंने पहली लैंग्वेज में इनकम वर्ड लिखा कि इनकम अगर एराइज हो रही है तो उससे लोगों को कंफ्यूज हुआ कि जो हम एक्सपेंडिचर्स वगैरह कर रहे हैं, या सपोज करते हैं बी इनकॉर्पोरेशन से पैसा उधार लिया गया था, उस पर इंटरेस्ट पे किया जा रहा है, और जो इंटरेस्ट पे किया जा रहा है, बिजनेस के लिए लोन लिया गया था, और जो इंटरेस्ट पे किया जा रहा है वो जो, जो एएलपी होनी चाहिए इंटरेस्ट की, उससे ज्यादा पे किया जा रहा है। आप जब किसी और से पैसा बोरो करते हो तो 12% के रेट से इंटरेस्ट पे करते हो, लेकिन एसोसिएट को आप 18% के रेट से इंटरेस्ट पे कर रहे हो, यहाँ पे भी तो आपकी इनकम कम हो रही है। तो इनकम जो आप इंडिया वाली कम करते हो वो दोनों तरीके से कम कर सकते हो, पेमेंट रिसीव कर रहे हो तब भी कर सकते हो और पेमेंट कर रहे हो तब भी कर सकते हो। इसलिए लिखा हुआ है जब भी कोई एक्सपेंडिचर माइनस किया जाएगा या इंटरेस्ट का ट्रांजैक्शन होगा उसको भी एएलपी पे। तो आप वन का केवल एक मतलब समझ लो, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में कोई भी ट्रांजैक्शन जो इनकम को इफेक्ट कर रहा है, इनकम का ट्रांजैक्शन हो, चाहे खर्चे आप करो, चाहे इंटरेस्ट से रिलेटेड हो, कोई भी आप ट्रांजैक्शंस करोगे उस पे एएलपी के प्रोविजंस लगाए ही जाएँगे, एएलपी निकाली जाएगी। इतना समझ में आ गया। तो फिर उन्होंने कहा कि एक बात और भी सुन लो, where an international transaction two or more associated enterprises enter into an mutual agreement or arrangement for the allocation or apportionment of any contribution to any cost or expense. The cost or expense so allocated, apportioned or contributed shall be determined having regard to the arm's length price. फिर एक केस और आया जहाँ पे भी इंडिया वाली इनकम को कम किया जा रहा था, जैसे कि एक्स लिमिटेड है और, और एक वाई इनकॉर्पोरेशन है, ये यूएसए का है, और ये दोनों आपस में एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस हैं। इन्होंने कहा चलो मिलके एक चीज हम मैन्युफैक्चर करते हैं, आइटम ए के लिए हम मैन्युफैक्चर करते हैं, और आइटम ए के लिए मैन्युफैक्चर करते हैं तो जब आइटम ए बनके तैयार हुआ तो सपोज करते हैं दस हजार रुपए का बनके तैयार हुआ, इंडियन रुपीज की बात करें। अब इसको बे-, बेचेंगे तो प्रॉफिट भी उसी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो अब एक्स लिमिटेड की कितनी कॉस्ट फॉल करती है और इसकी कितनी कॉस्ट फॉल करती है। तो अगर हम इस कॉस्ट का अपॉर्शनमेंट चेंज कर दें तो प्रॉफिट एलिमेंट भी आपका कम या ज्यादा हो जाएगा। अगर हम ये दिखाते हैं कि एक्स लिमिटेड वाले की कॉस्ट ज्यादा फॉल करी थी तो कॉस्ट ज्यादा है और अभी भी बिक दस हजार रुपए का रहा है तो प्रॉफिट कम हो जाएगा आपके लिए। तो इन्होंने ये कहा कि दो या दो से ज्यादा लोग एक एग्रीमेंट में एंटर करते हैं और वो कहती हैं कि हम एलोकेट करेंगे या अपॉर्शनमेंट करेंगे, जो कॉस्ट के लिए हमने, हम मिलके खर्चा करेंगे या मिलके हम कॉस्ट के लिए करेंगे। जो खर्चा मिलके किया गया होगा, जो कॉस्ट के लिए आपने कंट्रीब्यूशन किया होगा, जब उसका एलोकेशन किया जाएगा, अपॉर्शनमेंट किया जाएगा, तो वो भी एएलपी के बेस पे किया जाएगा और एएलपी इस तरीके से निकाली जाएगी।
मतलब क्या हो गया, कोई भी ट्रांजैक्शंस आपका इंटरनेशनल में एसोसिएटेड के साथ हो, अगर वो इंडिया वाली इनकम पे इंपैक्ट डाल रहा है तो फिर आपके लिए उस पे एएलपी लगाई जाएगी। तो वन और टू पेपर में बहुत कम आते हैं, कभी नहीं आए, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूँ आपके लिए। वन में ये लिखा हुआ है कि अगर आप गुड्स के लिए बेच रहे हैं या किसी भी तरीके का खर्चा कर रहे हैं या इंटरेस्ट वगैरह पे कर रहे हैं तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस, तो इस ट्रांजैक्शंस को एएलपी पे निकाला जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि दो या दो से ज्यादा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस मिलके अगर कोई कॉस्ट को शेयर कर रहे हैं या एक्सपेंसेस को शेयर कर रहे हैं तो जो भी उनका अपॉर्शनमेंट या एलोकेशन होगा उसमें भी एएलपी लगाई जाएगी। सही कॉस्ट किसकी किसकी कॉस्ट फॉल करती है उसको एएलपी के बेस पे देखा जाएगा। फिर इसके बाद लिखा हुआ है बेटा आपके लिए टू ए, ये बहुत प्यारा है पेपर में, इसमें से एमसीक्यू फ्रीक्वेंटली आता रहता है, बहुत फ्रीक्वेंटली एमसीक्यू आता है, लेकिन अभी तक फुल फ्लेजेड क्वेश्चंस नहीं आया, लेकिन एमसीक्यू कम से कम तीन चार बार आ चुका है। जब यहाँ पे आप एएलपी लगा रहे हो इंटरनेशनल के साथ, तो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस पे एएलपी क्यों नहीं लगानी चाहिए, सवाल ये है, ये पार्शियलिटी क्यों होनी चाहिए। जब आप ये कहते हो एएलपी से ट्रांजैक्शंस की सही वैल्यू निकल के आती है, तो फिर हमारे यहाँ सही वैल्यू क्यों निकल के आए, मैं क्यों ज्यादा टैक्स पे करूँ, मेरी वैल्यू क्यों नहीं निकल के आनी चाहिए, यहाँ पे एएलपी के प्रोविजंस क्यों नहीं एप्लीकेबल होने चाहिए। जब हम बोलते हैं फेयर मार्केट वैल्यू, तो ज्यादातर पावर असेसिंग ऑफिसर के हाथ में चली जाती है, in the opinion of the assessing officer. तो अब वो डिसाइड करेगा एफएमबी कितनी है, उसके बेस पे वो इनकम को कम ज्यादा करेगा। लेकिन अगर एएलपी लिख दिया जाए तो असेसिंग ऑफिसर की ओपिनियन खत्म हो गई। अब तो दो ट्रांजैक्शंस मेरे ही देखे जाएँगे और एक ट्रांजैक्शंस को दूसरे ट्रांजैक्शंस के बराबर लेके आया जाएगा। जो मेथड है उसी के अकॉर्डिंग एएलपी के लिए निकाला जाएगा और अकॉर्डिंगली ये देखा जाएगा मेरी इनकम में किसी भी तरीके का एडजस्टमेंट होना चाहिए या नहीं। तो बहुत टाइम से डिमांड हो रही थी कि डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस के ऊपर भी एएलपी को अप्लाई किया जाए। तो सरकार ने कहा देखो हम पूरे इनकम टैक्स में तो एएलपी के प्रोविजंस जहाँ जहाँ एफएमबी लिखा हुआ है पूरे इनकम टैक्स में वहाँ वहाँ हम एएलपी लिख दें, ये तो पॉसिबल नहीं है अभी, क्योंकि एएलपी निकालने के लिए बहुत ज्यादा हमें काम करना पड़ता है, टाइम बहुत ज्यादा चाहिए होता है। एएलपी कई बार असेसिंग ऑफिसर निकाल नहीं पाता है, तो उस केस में हमें हेल्प लेनी पड़ती है असेसिंग टीपीओ की, ट्रांसफर प्राइसिंग ऑफिसर्स की, मैन पावर ज्यादा चाहिए होती है। तो फिर हम इतने ज्यादा लोग हमारे पास अभी हैं नहीं, हाँ फ्यूचर में हम प्लान कर रहे हैं, हम धीरे धीरे इनकम टैक्स एक्ट का जो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है वहाँ भी एएलपी लिख देंगे, लेकिन अभी हम नहीं लिख पाएँगे। तो फिर क्या किया गया, फिर उन्होंने कुछ स्पेसिफिक ट्रांजैक्शंस देखे जिनसे बहुत ज्यादा इनकम पे इंपैक्ट पड़ता है, और उसमें बोल दिया कि ये जो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस हैं इनमें भी एफएमबी की जगह एएलपी लगाया जाएगा, और उनको नाम दे दिया गया specified domestic transactions. Not all, जैसे फोर्टी ए टू का मैंने एग्जाम्पल लिया, वो वाला एग्जाम्पल नहीं जो मैंने भाई वाला, वहाँ अभी भी एफएमबी लिखा हुआ है। लेकिन कुछ डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस जो इनकम को बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं, बहुत ज्यादा, जैसे एट्टी आई ए हो गया, एट्टी आई बी हो गया, एट्टी आई सी हो गया, एट्टी आई डी हो गया, टेन डबल ए हो गया, इनके बारे में भी जिक्र करूँगा थोड़ी देर के बाद। तो ये बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं और इनके अंदर भी एफएमबी लिखा हुआ है। सरकार ने कहा इन सेक्शंस में हम एफएमबी की जगह एएलपी इनकम टैक्स एक्ट में लिखने को तैयार हैं, तो इनको नाम दे दिया गया स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस। तो स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस में भी एएलपी के प्रोविजंस लगाए जाएँगे। तो आज के साथ इंटरनेशनली तो हम एएलपी लगाते ही लगाते हैं, कुछ ऐसे भी डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस होते हैं जहाँ पे एएलपी के प्रोविजंस लगाए जाते हैं। तो वो लिस्ट क्या होती है, वो पेपर में बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंटली आती है, वो अभी मैं करवाऊँगा आपके लिए। जो मैंने बनाए थे 92 applicability, 92 A associated, 92 B definition of the international transaction, और फिर फोर्थ लिखा था 92 B A specified domestic transactions. वो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस जहाँ सरकार ने एफएमबी की जगह एएलपी लिख दिया है उसको कहा जाता है स्पेसिफाइड। तो ये तो ये बता रहा है स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस में एएलपी लगाई जाएगी। What is the meaning of specified domestic transaction? तो डेफिनेशन 92 BA में दे रखी है, तो मैं थोड़ी देर के अंदर टीच करूँगा। अब ये सेक्शंस में हमें पता चल गया एएलपी कब कब एप्लीकेबल होगी। तो अगर मुझसे कभी बार पूछा जाए पेपर डिजाइन करो तो मैं तो ऑफ बीट क्वेश्चंस दूँगा, सारे नहीं कुछ, कि बच्चा सीरियसली पढ़ के नहीं आया या आया देखने के लिए, बताओ एएलपी कब कब एप्लीकेबल होगी। तो इनकम अगर अराइज हो रही है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन से तो एएलपी लगाई जाएगी। अगर एक्सपेंसेस या इंटरेस्ट का बेनिफिट आप क्लेम कर रही हो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में तो एएलपी लगाई जाएगी। दो या दो से ज्यादा एसोसिएट मिलके अगर कॉस्ट के लिए शेयर कर रहे हैं, एक्सपेंसेस के लिए शेयर कर रहे हैं, तो उसका जो एलोकेशन होगा वो एएलपी पे किया जाएगा। और स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस में एएलपी निकाली जाएगी, तभी तो मैंने एप्लीकेबिलिटी लिखा। लेकिन मैंने जो तीसरा पॉइंट है ये पेपर में आ चुका है दो तीन बार। उन्होंने कहा एक जगह एएलपी एप्लीकेबल नहीं होगी, शैल नॉट अप्लाई। और उन्होंने कहा अगर एएलपी लगाने के बाद इंडिया वाली इनकम कम हो रही है, रिड्यूसिंग द इनकम, अगर इंडिया वाली इनकम कम हो रही है, इसका मैंने एग्जाम्पल आपको समझाया था। अगर मैं सपोज करता हूँ यहाँ पे दो मैं असेसी लिख लेता हूँ, एक ए लिमिटेड लिख लेता हूँ और एक बी इनकॉर्पोरेशन लिख लेता हूँ बाहर के कंट्री की। इंडिया में टैक्स का रेट सपोज करते हैं ट्वेंटी परसेंट है और बाहर टैक्स का रेट उस असेसी के लिए थर्टी परसेंट है। अब इनके बीच में कोई भी ट्रांजैक्शन किया जाएगा किसी भी तरीके का, सपोज करते हैं गुड्स के लिए यहाँ से यहाँ तक खरीदा गया।
और पेमेंट के लिए दिया गया। अब जो गुड्स खरीदी गई वो सपोज करते हैं 10 लाख रुपए की हैं। अब जो पेमेंट किया जाएगा वो पेमेंट ज्यादा नहीं किया जाएगा, पेमेंट कम किया जाएगा। अब पेमेंट 8 लाख रुपए किया जाएगा। आपको 10 लाख पेमेंट करना था, आपने 8 लाख रुपए का पेमेंट किया। अब आपने इंडिया वाली इनकम को कम नहीं किया, अब आपने इंडिया वाली इनकम को बढ़ा दिया और इंडिया से बाहर वाली इनकम को आपने कम कर दिया। बी इनकॉर्पोरेशन को 10 लाख रुपए मिलने चाहिए थे, लेकिन 8 लाख रुपए मिले, उसकी इनकम 2 लाख रुपए से कम रह गई, इंडिया वाली इनकम 2 लाख रुपए से बढ़ गई। अब यहां इस तरीके से क्यों किया गया? क्योंकि दूसरे कंट्री में हमारे कंट्री से टैक्स का रेट ज्यादा है, तो दोनों भाई मिलकर क्या करेंगे, इंडिया वाली इनकम को बढ़ाएंगे, इंडिया वाली इनकम को कम करेंगे। अब सरकार बोले आपने 8 लाख रुपए का पेमेंट किया, आपको तो 10 लाख का करना चाहिए था, क्योंकि एएलपी तो 10 लाख रुपए निकल के आ रही है। और बोले इसलिए क्योंकि आपने कम पेमेंट किया, इनकम वाली इनकम को हम 2 लाख रुपए से कम कर देंगे आपकी इनकम को, तो इंडिया में तो टैक्स का लॉस हो जाएगा ना। तो इस केस के अंदर एएलपी के प्रोविजंस अप्लाई नहीं किए जाएंगे, क्योंकि ये अप्लाई करने से इंडिया वाली इनकम रिड्यूस हो रही है, इसलिए एएलपी के प्रोविजंस एप्लीकेबल नहीं होंगे। तो थर्ड में क्या लिखा है, the provisions of this section shall not apply. अगर हम इस काम को करते हैं, इनकम को निकालते हैं, जो ऊपर लिखे थे एक्सपेंस या इंटरेस्ट या हम कॉस्ट का एलोकेशन करते हैं, मतलब जो भी ऊपर लिखा था, इनको करने के बाद हैज द इफेक्ट, जो इंपैक्ट पड़ता है वो इंपैक्ट क्या पड़ता है, reducing the income chargeable to tax. अगर इंडिया वाली इनकम रिड्यूस कर रही है तो फिर उस केस में एएलपी के प्रोविजंस नहीं लगाए। हमने जितने भी क्वेश्चंस करे उसके एंड में क्या लिखा था, income of X limited will be increase by. तुमने भारत वाली इनकम को कम किया तो हम उसको बढ़ाने के लिए प्रोविजंस लगा रहे हैं, लेकिन इंडिया वाली इनकम को ऑलरेडी तुमने बढ़ा के दिखाया हुआ है, तो एएलपी के प्रोविजंस लगा के उस इनकम को कम नहीं किया जाएगा। तो इसको कहा जाता है आपके लिए एप्लीकेबिलिटी। अच्छे तरीके से 3 याद कर लेना, तो पूछ सकते हैं कि ये बताओ एएलपी के प्रोविजंस इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में कब अप्लाई नहीं किए जाएंगे, तो आप डाल दोगे। अगर किसी भी तरीके के ट्रांजैक्शंस पे एएलपी लगाने से इंडिया वाली इनकम कम हो रही है या इंडिया वाला लॉस बढ़ रहा है, इंडिया वाले लॉस का बढ़ने का मतलब भी यही हो गया कि इंडिया में अल्टीमेटली इनकम कम होगी, तो अगर इंडिया वाली इनकम कम हो रही है तो उस ट्रांजैक्शंस पे एएलपी के प्रोविजंस के लिए अप्लाई नहीं किया जाएगा। तो अभी तक की जो क्लास हुई उसमें मैंने दो बातें आपको टीच करी। एक तो 6 से कम एएलपी होते हैं और अर्थमेटिकल मीन निकाला जाता है और 3% का वेरिएशन एक्सेप्टेड है, होलसेल में 1% का वेरिएशन एक्सेप्टेड है। और सब सेक्शन और सॉरी सेक्शन 92 मैंने पहला सेक्शन मैंने टीच किया कि कब कब एएलपी को एप्लीकेबल किया जाएगा और तीसरे सब सेक्शन में लिखा हुआ है कब एप्लीकेबल नहीं किया जाएगा। बोलिए, डाउट पूछिए बेटा अपने आप। देखा मैंने कहा था धीरे धीरे 8-9 बच्चे तक आ जाएंगे, आज 15 स्टूडेंट्स हैं बेटा, 18 से भी 3 कम, धीरे धीरे हम आएंगे 8-9 पे।
और इसमें भी वो बच्चे भी, दो तीन बच्चे तो वो हैं जो मुझसे रेगुलर बैच में पढ़ते हैं, दो तीन बच्चे तो ऐसे हैं, मतलब जो फास्ट जिन्होंने ज्वाइन किया हुआ है वो तो और भी कम होते चले जा रहे हैं इस तरीके से अगर हम बात करें तो। बोलिए डाउट बोलिए। भरत साहब, अशोक भी हैं, अभिषेक हैं, पवन हैं, प्रीति में ही हैं, राजगुप्ता, साक्षी, बोलिए डाउट बोलिए बेटा, उमा डाउट बोलो बेटा। अब बात करते हैं नेक्स्ट डेफिनेशन की 92 ए। पेपर में कम से कम 4-5 बार क्वेश्चन आ चुका है पिछले 10 से 12 अटेम्प्ट में, बहुत आने के जबरदस्त चांसेस। मैंने फिर कहा 92 से क्वेश्चंस कम आता है, 92 ए से क्वेश्चन ज्यादा आता है। मैंने यहाँ पे भी जो आपको लिस्ट बनाई थी, मेरे ख्याल से 92 ए के ऊपर मैंने इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, पेपर में फ्रिक्वेंटली आता है। एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस कब माना जाएगा? तो उन्होंने कहा कि 26% या उससे ज्यादा शेयर्स हैं। सर आपने ये बताया था, हाँ, लेकिन ये सबसेक्शन 2 है। पहले सबसेक्शन 1 पे आ जाते हैं, थोड़ा सा निपटा देते हैं, फिर 2 पे आएँगे। लेकिन 1 पेपर में नहीं आएगा, पेपर में 2 ही आएगा, सबसेक्शन 1 नहीं आएगा, ये मैं गारंटी ले रहा हूँ। 1 में जनरल मीनिंग बताया गया है और 2 में उस मीनिंग के एग्जाम्पल दे रखे हैं। 1 में कहा गया है associated enterprises in relation to another enterprises means an enterprise. एक एंटरप्राइज को दूसरे का एसोसिएट तब माना जाएगा when participates directly और indirectly through one और more intermediaries in the management और कंट्रोल और capital of the other enterprises. तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं, आप मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करते हो, आप कंट्रोल कर में पार्टिसिपेट करते हो या कैपिटल में पार्टिसिपेट करते हो। एक एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज को किसी भी तरीके से मैनेज कर रहा है या कंट्रोल कर रहा है या कैपिटल में पार्टिसिपेट करता है, तो उन दोनों एंटरप्राइज को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। तो ये जो तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं ये तो बहुत ही ब्रॉड मतलब हो गया। कंट्रोल करने का मतलब क्या, 10% शेयर्स हैं तो कंट्रोल माना जाएगा क्या? अगर आपने दो डायरेक्टर्स अपॉइंट कर दिए तो मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट्स क्या माना जाएगा आपका? अगर आपने कैपिटल जो पैसा उधार दे रखा है, सपोज करते हैं पूरी कैपिटल का आपने प-, 10% पैसा उधार दे रखा है, तो क्या आपका उसमें पार्टिसिपेशन कैपिटल में माना जाएगा? ये तो बहुत जनरल मीनिंग है कि आप मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करते हो। हाँ, इसका मतलब ये है कि मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट्स का मतलब हो गया कंपनी के डायरेक्टर्स आपने अपॉइंट करे हुए हैं। कंट्रोल करने का मतलब ये हो गया कि एक आपके पास इक्विटी शेयर्स, वोटिंग शेयर्स हैं, इसलिए आप कंट्रोल कर रहे हो। कैपिटल में पार्टिसिपेट करने का मतलब हो गया जो भी कैपिटल इंट्रोड्यूस की गई है उसमें आपका पैसा भी लगा हुआ है, तो हम बोलते हैं दोनों एसोसिएटेड हैं, लेकिन इसका कितना, कितने परसेंट लगा हुआ है, तो ये तो ये बताया गया कि ये होना चाहिए, बट एग्जैक्टली कितना होना चाहिए वो सबसेक्शन 2 में लिखा हुआ है। और देखो लिखा भी क्या है, for the purpose of subsection 1।
Two enterprise shall be deemed to be associated if. अब वो कहते हैं ऊपर तो बहुत ही जनरल है, हम अब एग्जैक्ट मतलब बता रहे हैं। और उन्होंने कहा one enterprise holds directly और indirectly shares carrying not less than 26% of the voting power in the other enterprises. तो अगर एक एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज के कम से कम 26%, नॉट लेस देन 26 का मतलब हो गया 26% या उससे ज्यादा, तो आपके लिए अब ये बताओ ये कंट्रोल का केस हुआ, मैनेजमेंट का केस हुआ, कैपिटल का केस हुआ, ये कंट्रोल का केस हुआ, आप कंट्रोल कर रहे हो दूसरे के लिए। 26% या उससे ज्यादा शेयर्स होते हैं तो फिर आपकी बात मानी जाएगी। जब भी रेजोल्यूशन पास होगा तो जहाँ आप वोटिंग कर दोगे वो चीज मेजोरिटी से जीत जाएगी, तो आप कंट्रोल कर रहे हो दूसरे एंटरप्राइज के लिए। तो अगर एक एंटरप्राइज के दूसरे एंटरप्राइज के पास 26% या उससे ज्यादा वोटिंग पावर्स मतलब इक्विटी शेयर्स होते हैं तो उसको कहा जाता है आपके लिए एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। फिर दूसरा लिखा हुआ है एनी पर्सन और enterprise holds shares carrying not less than 26% of the voting power in each of such enterprises. ये बड़ा प्यारा एग्जाम्पल है। जो ए है वो ए से रिलेटेड है और जो आपका बी है वो बी से रिलेटेड है। बी मैंने भी नहीं पढ़वाया जानबूझ के, लेकिन जब मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दूँगा तो मेरी बात समझ में आएगी। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं ए और बी, और बी के 30% शेयर्स ए के पास हैं, ये दोनों आपस में क्या हो गए, एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। लेकिन बी का एग्जाम्पल ध्यान से समझो तो आपको मेरी बात समझ में आएगी, और क्वेश्चन ऐसे नहीं आएँगे, डेफिनेशन लिखने को नहीं आएगी, वो सीधे ये बोलेंगे ए के पास 25% शेयर्स और बी के हैं, ये एसोसिएटेड हैं या नहीं है। आप कह दोगे as per definition of section 92 A sub section 2, 26% या उससे ज्यादा होंगे तभी एसोसिएटेड माना जाएगा। In the given case he holds 25% shares, therefore they are not the associated enterprises. Suppose करते हैं ए के पास बी के 30% शेयर्स हैं और ए के पास सी के 27% शेयर्स हैं, 27% शेयर्स हैं, तो बताओ ए और बी क्या हुआ एसोसिएटेड, लेकिन वो तो पहले वाले से ही बन गए। ए और सी क्या हुआ एसोसिएटेड, लेकिन वो तो ए से बन गए। खास बात क्या है, बी और सी को भी एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस माना है, बी और सी को भी एसोसिएटेड, क्योंकि अगर ए बी का भाई और सी ए का भाई, तो बताओ बी और सी क्या हुए, बी और सी भी आपस में भाई हो गए। तो वो कहते हैं एनी पर्सन और एंटरप्राइज, मतलब ए, वो यहाँ पे ए कह रहे हैं, ए होल्ड्स डायरेक्टली और indirectly shares carrying not less than 26% of voting power in each, each का मतलब हो गया बी और सी ऑफ सच एंटरप्राइज।
तो जो एसोसिएटेड हैं आपस में उनके कम से कम 26% शेयर्स किसी तीसरे के पास अगर हैं तो उन दोनों को भी आपस में बोला जाएगा एसोसिएटेड। इसलिए बी और सी भी आपस में क्या हो गए, एसोसिएटेड, क्योंकि दोनों को होल्ड तो एक ही कर रहा है, चलाने वाला तो एक ही है, तो बी और सी, ये बात यहाँ पे लिखी हुई। वो कठिन तरीके से लिखी है, पेपर में कभी नहीं आती है, लेकिन मैं पढ़वा देता हूँ। In respect of which one or more persons who participates directly और indirectly through one or more intermediaries in its management. इतनी डिफिकल्ट मत देखो, जो लैंग्वेज अंडरलाइन मैं करूँ उसको देखो। One or more persons who participate in its management और कंट्रोल और capital are the same persons who participate in management और कंट्रोल और capital of the other enterprise. तो अगर एक एंटरप्राइज के कंट्रोल, मैनेजमेंट या कैपिटल में जो पार्टिसिपेट करते हैं वो ही दूसरे एंटरप्राइज के कंट्रोल, मैनेजमेंट या कैपिटल में पार्टिसिपेट करते हैं, तो पहले और दूसरे वाले को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइज। एक एंटरप्राइज के कंट्रोल, मैनेजमेंट या कैपिटल में जो लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो वो ही लोग हैं जो किसी और एंटरप्राइज के कंट्रोल, मैनेजमेंट या कैपिटल में, अ, वो, अ, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो दोनों को मान लिया जाएगा एसोसिएटेड। तो बी वाले पॉइंट का ये एग्जाम्पल बी हो गया। तो एक अगर एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज के 26% या ज्यादा शेयर्स को होल्ड कर रहा है और किसी और एंटरप्राइज के भी 26% या ज्यादा शेयर्स को होल्ड कर रहा है, जो दो होंगे उनको बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। पेपर में सी आ चुका है, जिसमें डबल टिक लगाऊँ वो पेपर में आ चुका है। A loan advanced by one enterprise to other enterprise constitutes not less than 51% of the book value of the total assets of the other enterprise. अब ये कैपिटल में कंट्रीब्यूशन हो गया, एक कंट्रोल में था पार्टिसिपेशन, एक मैनेजमेंट में था, ऊपर वाले कंट्रोल में था, अब ये हो गया आप कैपिटल में पार्टिसिपेट, आपने लोन दे रखा है और जो जितनी भी उसके पास एसेट्स की बुक वैल्यू है उसके कम से कम 51%, नॉट लेस देन 51, 51% और मोर, 51% और मोर। 26 का मतलब होता है 26% और मोर, नॉट लेस देन लिखा हुआ है। तो किसी की सपोज करते हैं, हम्म, 10 करोड़ कैपिटल है तो 10 करोड़ उसका 51% निकाल लो, कम से कम इतना लोन किसी दूसरे ने दिया हो तो फिर हम दोनों एंटरप्राइज को बोल देंगे एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। इसके बाद D, one enterprise guarantees not less than 10% of the borrowings of the other enterprise.
जब भी आप किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से बोरो करते हो तो आपको गारंटी देनी पड़ती है, गारंटी किसी दूसरे पर्सन की लेनी पड़ती है। तो एक आदमी ने जितना भी लोन लिया था उसके 10% का गारंटर अगर दूसरा कम से कम 10% का गारंटर कोई दूसरा एंटरप्राइज है, मतलब एक ने अगर सपोज करते हैं 100 करोड़ का लोन ले रखा है मार्केट में डिफरेंट जगह से, और पंद्रह पंद्रह करोड़ का गारंटर एक, एक ही एंटरप्राइज है, 15 करोड़ का, 10% या उससे ज्यादा का गारंटर हो गया, तो दोनों को बोला जाएगा आपके लिए एसोसिएटेड एंटरप्राइज। ई पेपर में 2-3 बार आ चुका है। More than half of the board of directors, more than half of the और members of the governing board और वन और मोर और वन और मोर ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स और executive members of one enterprise are appointed by the other. तो अगर हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात करें या मेंबर्स की बात करें तो मोर देन हाफ, और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स की बात करें, एग्जीक्यूटिव मेंबर्स की बात करें तो वन और मोर देन, वन और मोर, एक से ज्यादा। अगर दूसरे एंटरप्राइज ने अपॉइंट किए हुए हैं, अब ये हो गया आप उनके मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे हो, मैनेजमेंट के अंदर डायरेक्टर्स आपने होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी के अगर सपोज करते हैं डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया हुआ है, अब भले ही 26% से कम शेयर्स थे लेकिन डायरेक्टर्स जो अपॉइंट किए गए वो आधे या आधे, वो सॉरी आधे नहीं आधे से ज्यादा थे, या मोर देन लिखा हुआ है, या एक या एक से ज्यादा अगर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया हुआ है तो इनको बोला जाएगा आपके लिए एसोसिएटेड एंटरप्राइज। ढंग से कर लेना, 4 मार्क्स का क्वेश्चन मैं आपको टीच कर रहा हूं। जो एफ है वो बिल्कुल सेम एग्जाम्पल हो गया आपका जो मैंने एग्जाम्पल यहाँ पे बी वाला एग्जाम्पल दिया था। More than half of the board of directors of members of governing board or one or more executive directors or executive members of governing board, each of the two enterprises are appointed by the same persons or persons. तो ए सपोज करते हैं बी के आधे से ज्यादा डायरेक्टर्स को अपॉइंट करता है और ए सी के भी आधे से ज्यादा डायरेक्टर्स के लिए अपॉइंट करता है, तो ए और बी तो एसोसिएटेड हैं, ए और सी तो हैं, लेकिन बी और सी भी हैं। ईच ऑफ टू, जिस जिसके भी वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को आधे से ज्यादा अपॉइंट करेगा उन सबको बोल दिया जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। जी जी जो मैं टिक कर रहा हूं वो पेपर में आ चुके हैं, मैं फिर बता रहा हूं, मैं जी की बात कर लेता हूं। मैन्युफैक्चरिंग और प्रोसेसिंग ऑफ गुड्स और आर्टिकल्स और business carried out by one enterprise is wholly dependent on, on use of know-how, patents, copyrights, trademarks, license, franchises, other business or commercial rights of similar nature, or any data, documentations, drawings, specifications relating to any patents, invention, models, design, secret formula or process, or which of which of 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 which the other enterprise is the owner, or in respect of which other enterprise has the executive rights. एक आदमी का पूरा का पूरा बिजनेस या पूरा का पूरा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस उस बात पे डिपेंड करता है, उस राइट पे जिसके राइट किसी और के पास है। फिर चाहे वो नोआ हो सकता है, फिर चाहे कॉपीराइट हो सकता है, फिर ट्रेडमार्क हो सकता है, फिर लाइसेंस हो सकता है, या फिर डेटा हो सकता है, फिर डॉक्यूमेंट्स हो सकता है, ड्राइंग्स हो सकती हैं, डिजाइन हो सकते हैं, मॉडल्स हो सकते हैं, सीक्रेट फॉर्मूला हो सकता है। अब सपोज करते हैं इंडिया के अंदर एक कंपनी मोबाइल बनाती है और मोबाइल बना के बेचना चाहती है और पूरा का पूरा एंड्रॉइड बेस है, और एंड्रॉइड का किसके पास पेटेंट है? गूगल के पास है। उसके बिना आपका प्रोडक्ट बेकार है। तो आपका पूरा का पूरा बिजनेस किस पे डिपेंड कर रहा है? उस पेटेंट पे डिपेंड कर रहा है जो किसी दूसरे एंटरप्राइज के पास है। तो उन दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। सपोज करते हैं मैं एक कार कंपनी स्टार्ट करता हूं और कार की डिजाइन मैंने किसी से बोरो करी। सपोज जनरल मोटर्स से मैंने कहा कि डिजाइन आपके पास है, मैं इस डिजाइन की कार इंडिया में बना के करना चाहता हूं, और वो मुझे उसको परमिशन दे देते हैं डिजाइन बनाने की, परमिशन दे देते हैं, और मैं केवल और केवल उस डिजाइन की ही सारी कार बनाता हूं जो डिजाइन के पेटेंट्स उनके पास थे। तो मेरा पूरा बिजनेस उस पर डिपेंड करता है जिस डिजाइन के राइट्स किसके पास थे, दूसरी कंपनी के पास थे। तो उन दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइज। इसके बाद आपके लिए आता है, ये पेपर में आ चुका है, 90% और more of the raw materials and consumables required for the manufacture और processing of goods और articles carried out by one enterprise are supplied by the other enterprise. जितने भी आप गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग या प्रोसेसिंग करते हो उसके लिए रॉ मटेरियल्स या कंज्यूमेबल्स चाहिए। 90% या उससे ज्यादा के रॉ मटेरियल्स या कंज्यूमेबल्स आप एक ही एंटरप्राइज से खरीदते हो तो दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। इसके बाद लिखा हुआ है द गुड्स और आर्टिकल्स मैन्युफैक्चर्ड और process by one enterprise sold to other enterprise and the price and other conditions relating thereto are influenced by the such enterprise. तो एक दूसरे को बेचता है, बेचने वाला डिसाइड नहीं कर रहा है कि क्या प्राइस होगा, क्या कंडीशंस होंगी, जो खरीद रहा है वो डिसाइड कर रहा है। क्या लिखा है? गुड्स एंड आर्टिकल्स और मैन्युफैक्चर्ड और process by one enterprise sold to other, other पे एम्फेसिस करना, other enterprise, and price and other conditions relating thereto are influenced by such other enterprise. A B को बेचे तो कंडीशंस कौन लगाएगा? ए मेरी ये कंडीशंस है, लेकिन बी डिसाइड कर रहा है ये प्राइस होना चाहिए और इस कंडीशंस पर खरीदा जाएगा। इसका मतलब कहीं ना कहीं बी डिक्टेट कर रहा है, आपके, आपको कंट्रोल कर रहा है किसी न किसी तरीके से। आप ये नहीं पता किस तरीके से कर रहा है, लेकिन अगर वो टर्म्स कंडीशन डिसाइड कर रहा है, प्राइस डिसाइड कर रहा है, उन दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। इसके बाद मैं यहाँ पे पढ़ाता हूं आपके लिए where one enterprise control by an individual.
इंडिविजुअल के लिए खास। The other enterprise is also controlled by such individual और his relatives और jointly by his individual relative of such individual associated. तो एक इंडिविजुअल्स के दो एंटरप्राइजेस हैं, एक, एक मेरे, मेरे दो कोचिंग सेंटर्स हैं, एक दिल्ली में, एक दिल्ली से बाहर है, दोनों ऐसे, उनके बीच में कोई भी ट्रांजैक्शन एसोसिएटेड। एक इंडिविजुअल का है और दूसरा मेरे रिलेटिव का है और हिज रिलेटिव, या फिर मेरा और रिलेटिव का मिला के है, जैसे यहाँ पे सोल प्रोप्राइटरशिप है और अमेरिका में एक पार्टनरशिप है मेरे और मेरे रिलेटिव्स के आपस में मिला के, तो उन दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। ये पेपर में आ चुका है कि where one enterprise is controlled by HUF, the other enterprise is controlled by a member of such HUF or by a relative of member of HUF or jointly by such member and his relative. मतलब एक HUF का एंटरप्राइज है और दूसरा जो एंटरप्राइज है वो HUF के किसी मेंबर का है, या HUF के किसी मेंबर के रिलेटिव का है, या HUF के जो मेंबर एंड रिलेटिव का ज्वाइंटली है। तो इंडिया में कोई HUF है, उसका एक कंपनी है, HUF, अ, का अपना एंटरप्राइज है, और इंडिया से बाहर HUF का कोई मेंबर है और उसका एक रिलेटिव है, उन दोनों ने ज्वाइंटली होल्ड किया हुआ है, उनके बीच में ट्रांजैक्शंस किसी भी तरीके का होगा तो बोलेंगे transactions between the associated enterprises. और आखिरी दे रखा है one enterprise is the firm AOP और BOI, the other enterprise hold not less than 10% interest in such firm AOP और BOI। तो अगर एक फर्म है और उस फर्म का में जो कोई पार्टनर वगैरह है, ten not less than 10% या उससे ज्यादा का पार्टनर है, तो उसका अपना कोई दूसरा एंटरप्राइज होगा तो उसको भी बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज। सपोज करते हैं एक पार्टनरशिप फर्म है, उसके तीन पार्टनर्स हैं ए बी सी, और जो ए है वो ए 20% का पार्टनर कम से कम है और बी का अपना एक एंटरप्राइजेज है। जो बी और पार्टनरशिप फर्म होंगे उनको बोलेंगे एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज। जो मैंने टिक करे वो पेपर में आ चुके हैं। जो सबसेक्शन 1 में लिखा हुआ है वो बहुत कॉमन बात कह रहे हैं, एक एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज के मैनेजमेंट में, कंट्रोल में, कैपिटल में पार्टिसिपेट करता है। बी कहता है एक, एक एंटरप्राइज में भी पार्टिसिपेट करता है और दूसरे एंटरप्राइज के में भी पार्टिसिपेट करता है, तो उन दोनों को बोला जाएगा एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज। लेकिन इसके एग्जांपल्स क्या होंगे, what is the exact meaning of the control management और कैपिटल में पार्टिसिपेट करना, वो ए से लेके आई तक बता रखी है। आने के चांसेस ऑलमोस्ट श्योर पेपर में आता ही आता है। And this is the definition of the associated. इसलिए जितने भी क्वेश्चंस हमने करे थे वहाँ जो शेयर्स की होल्डिंग दे रखी थी, या तो डायरेक्टली दे रखा था एसोसिएटेड है, लेकिन एक दो क्वेश्चंस याद करो वहाँ दे रखा था डायरेक्टली एसोसिएटेड नहीं है, इतने परसेंट शेयर्स को होल्ड कर रहे हैं, वो देखना 26% या उससे ज्यादा के शेयर्स दे रखे थे, जो कल हमने 5 क्वेश्चंस करे थे।
अब हमने दो डेफिनेशंस कर ली। पहली डेफिनेशन हमने कर ली, उसको कहा जाता है एप्लीकेबिलिटी ऑफ एएलपी। एएलपी कब एप्लीकेबल होगी, लेकिन साथ में हमने ये भी किया एएलपी कब एप्लीकेबल नहीं होगा। एप्लीकेबल कब होगा? जब इनकम एराइज हो रही है या एक्सपेंसेस को आप अलाउ कर रहे हो या इंटरेस्ट से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस है या फिर कॉस्ट को अगर आप शेयर कर रहे हो उसका एलोकेशन हो रहा है या फिर स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस हैं तो एएलपी के प्रोविजंस एप्लीकेबल हो जाएँगे। और कब एप्लीकेबल नहीं होंगे? जब एएलपी लगा के इंडिया वाली इनकम रिड्यूस हो रही है, इंडिया वाली इनकम कम हो रही है, तब एएलपी के प्रोविजंस एप्लीकेबल नहीं होंगे। और फिर 92 ए पढ़ाया, इसमें अभी अभी टीच किया डेफिनेशंस ऑफ द एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। अब बात करते हैं definition of the international transaction. मजेदार चीज, बहुत मजेदार। पेपर में दो बार आ चुका है definition of the international transaction और दोनों बार सेक्शन गलत लिखा हुआ था। दो बार पेपर में आया सेक्शन 92 बी होता है और दोनों बार सेक्शन 92 सी भी लिखा हुआ था। और बच्चे बड़े परेशान, बच्चे कहते हैं सर हम तो इसी बात में आपने सेक्शन हमें याद करवा के भेजा और वो जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसके अंदर उन्होंने सेक्शन सी भी लिख दिया। अब सी भी सेफ हार्बर रूल का सेक्शन होता है और डेफिनेशन पूछी गई है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की, तो बच्चे तो बहुत ही कंफ्यूज हो गए, पेपर भी ये ढंग से डिजाइन नहीं कर सकते हैं। देखो जून पहले दिसंबर, दिसंबर 17 का पेपर देखते हैं पहले। इसको देखने से एक बात और भी समझ में आएगी, यहाँ से जो पढ़ रहे हैं वो पेपर में आता है ये भी समझ में आएगा। When is transaction treated as the international transaction for the transfer pricing provisions as per section 92 CB? अब होता है 92B, 92 CB होता ही नहीं है। 92 CB होता है इंटरनेशनल, वो सेफ, सेफ हार्बर रूल्स का सेक्शन होता है, ये 92B होता है। अब सोचो उन्होंने ये क्वेश्चन किया, चलो एक बार आदमी से गलती हो जाती है, होनी ये भी नहीं चाहिए। एक इंस्टीट्यूट साल में दो पेपर आपको लेने होते हैं, बच्चा गलती कर दिया आप मार्क्स काट लेते हो, इंस्टीट्यूट गलती करे तो कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी किसी की नहीं होनी चाहिए। लेकिन फिर दिसंबर 17 के बाद दोबारा क्वेश्चन रिपीट किया उन्होंने जून 18 के अंदर, कॉपी पेस्ट किया, कॉपी पेस्ट। देखो पहले तो जो एनुमरेट कॉन्सिक्वेंसेस वाला था ये क्वेश्चन बिल्कुल कॉपी किया, देखो बी से बी कॉपी किया और सी से सी कॉपी किया। इतनी मेहनत नहीं करना चाहते हैं, नया क्वेश्चन डिजाइन करते हैं। इमीडिएट नेक्स्ट वाले अटेम्प्ट में दोनों क्वेश्चन रिपीट मारे, हालाँकि ए को उन्होंने चेंज कर दिया था, ए दिया था उन्होंने एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन, लेकिन बी और सी को कॉपी पेस्ट किया। भैया सी को कॉपी पेस्ट किया तो सेक्शन तो चेंज कर देते, दोबारा से 92 सी बी लिखा उन्होंने। बुराई नहीं करनी चाहिए, हमें साथ देना चाहिए इंस्टीट्यूट का हमेशा, लेकिन कुछ हरकतें तो ऐसी जो नाकाबिले बर्दाश्त होती हैं। इतनी बड़ी गलती आप कैसे कर सकते हो 92 सीबी। चलो एक बार गलती कर भी दी तो अगली बार तो सुधार लो, कम से कम 50 लेटर आपके पास आए होंगे, 50 बच्चों ने ईमेल किया होगा, 50 जगह इसकी चर्चा चली होगी।
92 सीबी सेफ़ हार्बर का होता है। और लेकिन ये तो प्रूव हुआ ना, इससे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे क्वेश्चंस आते हैं। मैं क्वेश्चंस बाद में करवाऊँगा क्योंकि फ्लो में चल रहा हूँ, अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको चाहता हूँ पढ़ाते रहूँ, उसके बाद क्वेश्चंस करवाऊँगा। देखो सेफ़ हार्बर रूल्स का होता है CB, 92 CB is the section of 92 CB. International transactions का 92 बी, और ये बात मैंने इसलिए बता दी, अब आपको याद रहेगा 92 बी होता है, अब आप नहीं भूलने वाले हो। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस का जो सेक्शन होता है 92 बी, आने के चांसेस दो बार मैंने कहा था आया हुआ, दोनों बार मैंने चेक करवा दिया। वो कहते हैं ट्रांजैक्शंस दो एंटरप्राइज के बीच में होना चाहिए जो कि एसोसिएटेड हो। पहली बात तो एसोसिएटेड हो, और दूसरी बात उन दोनों में से दोनों या कम से कम एक नॉन रेसिडेंट जरूर हो, वन और आइदर बोथ और हूँ। आइदर का मतलब एक कम से कम और बोथ का मतलब दोनों, either of whom, either of whom का मतलब दोनों में से एक और बोथ हुम का मतलब दोनों कम से कम, पर दोनों में से कम से कम अगर एक नॉन रेसिडेंट है तो उसको बोला जाएगा इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। फिर चाहे वो सेल का हो, फिर चाहे परचेज का हो, फिर चाहे पैसा उधार जो लिखा था ऊपर इनकम एक्सपेंसेस वाला, इंटरेस्ट वाला, वो सब, वो सब यहाँ पे बातें लिखी हुई, उसका मतलब कुछ भी नहीं। या फिर कॉस्ट को आपने एलोकेट किया हो, ये वाला हो गया, एग्रीमेंट वाला हो गया, आप उनको एलोकेट कर रहे हो खर्चे वगैरह के लिए एलोकेशन, तो उसको याद करने की जरूरत नहीं है, नीचे लिखा हुआ ये मेन बात लिखी हुई। दो एसोसिएटेड एंटरप्राइज के बीच में अगर एग्रीमेंट है, एसोसिएटेड होना जरूरी है दोनों। हम एसोसिएटेड की डेफिनेशन पढ़ के चले आए और उसमें से कम से कम एक या दोनों अगर नॉन रेसिडेंट हैं तब बोला जाता है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। अगर दोनों रेसिडेंट होते हैं तो इंटरनेशनल बोल ही नहीं सकते हो। तो इंटर में एक क्वेश्चन कई बार आ जाता है, उसको कहते हैं क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस क्या होता है। और एक मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ इंटरनेशनल, अब आप डिफरेंस समझ पाओगे दोनों में क्या डिफरेंस। इंटर में क्वेश्चन पूछ लिया, पहले बताओ तो कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन क्या होता है, तब बच्चा एग्जैक्टली आंसर दे भी पाएगा। अब बच्चा क्रॉस बॉर्डर को इंटरनेशनल समझता है, इंडिया के बाहर कोई भी ट्रांजैक्शन किया जाएगा तो उसको इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन बोल दिया जाएगा, जबकि ये तो लिखा ही नहीं है। दो एंटरप्राइजेस अगर हैं और उसमें से कम से दोनों एसोसिएटेड हो पहले और उसमें से एक नॉन रेसिडेंट हो, उसको इंटरनेशनल बोल देंगे। तो अगर इंडिया के बाहर से आप ट्रांजैक्शंस कर रहे हो और वो एसोसिएटेड नहीं है तो इंटरनेशनल माना ही नहीं जाएगा। एसोसिएटेड होना जरूरी है, एसोसिएटेड नहीं है तो एएलपी के प्रोविजन ही एप्लीकेबल नहीं हो रहे हैं और वो वर्ड यूज कर रहे हैं इंटरनेशनल, इंटरनेशनल पे एएलपी लगाएँगे तो इंटरनेशनल की खास बात हो गई, उनका एसोसिएटेड होना जरूरी है।
तो होल्डिंग इंडिया के बाहर है और इंडिया में सब्सिडरी कंपनी है, 26% या उससे ज्यादा के शेयर्स हैं एसोसिएटेड। अब जो भी ट्रांजैक्शंस होगा इंटरनेशनल, इंडिया से बाहर वाली company is the non resident company. लेकिन अगर एसोसिएटेड नहीं है तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस नहीं बोल सकते हो, तो हम क्या बोलेंगे? Cross border transactions. India के बाहर किसी भी तरीके के एंटरप्राइज से ट्रांजैक्शंस किया जाता है उसको क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस कहा जाता है। हालाँकि अगर वो एंटरप्राइज या इंडिया वाला एसोसिएटेड है और उसमें से एक नॉन रेसिडेंट है तो उसको बोल दिया जाएगा इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस। क्रॉस बॉर्डर तो सारा वो हो गया जो बॉर्डर के पार से ट्रांजैक्शन हो रहा है, लेकिन इंटरनेशनल के लिए उसमें से दो खास बातें होनी चाहिए, एसोसिएटेड होना चाहिए और दोनों में से कोई एक नॉन रेसिडेंट, दोनों नॉन रेसिडेंट हो तो अभी चलेगा, उसको कहा जाता है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस। लेकिन सब सेक्शन 2 में उन्होंने एक छोटी सी बात लिखी, उसको समझने की कोशिश करो, वो थोड़ी सी अच्छी बात है। मैं पढ़ा रहा हूं इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस और मैं पढ़ा रहा हूं 92 बी का सबसेक्शन 2, क्योंकि सबसेक्शन 1 तो इजी है, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूं यहाँ पे 92 बी का सबसेक्शन। सपोज करते हैं मैंने यहाँ पे लिखा एक ए लिखा और एक मैंने बी लिखा और एक मैंने यहाँ पे सी लिखा। ये जो आपस में हैं दोनों भाई आपस में एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस हैं, एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस, ये इंडिया के बाहर है, ये इंडिया के बाहर है, आउटसाइड इंडिया लिख, इसको नॉन रेसिडेंट मान लेते हैं एनआर। अब एसोसिएटेड भी है और नॉन रेसिडेंट भी है, तो ये आपस में क्या ट्रांजैक्शन हो जाएगा? इंटरनेशनल। अब इसमें एक सी की एंट्री करते हैं, एक सी है, बी और सी के बीच में ट्रांजैक्शंस होता है, बी और सी के बीच में ट्रांजैक्शंस होता है। इसने इससे गुड्स खरीदी और इसको पेमेंट दिया। ध्यान से देखना, गुड्स खरीदी, एरो कहां लगा रहा हूं देखना, गुड्स खरीदी और पेमेंट दिया। जब पेमेंट दिया, गुड्स जो खरीदी वो सपोज करते हैं 10 लाख रुपए की है और पेमेंट दिया केवल 7 लाख रुपए का। गुंडागर्दी की बात नहीं कर रहा हूं। सी बोला सर जब आपने मुझसे 10 लाख रुपए की गुड्स खरीदी तो सी की सी आपने पेमेंट मुझे 7 लाख रुपए का क्यों किया, तो गलत बात है। बोले चिंता मत करो, मुझे पता है कि तुम ए के संग भी ट्रांजैक्शंस में जाने वाले हो। बोले हाँ मुझे पता है सर, मैं ए को भी गुड्स के लिए बेचने वाला हूं, मैं ए के लिए भी गुड्स को बेचूंगा। बोले कितने के गुड्स बेच रहे हो? उसने कहा सर मैं जो ए के लिए गुड्स बेचूंगा वो गुड्स बेचूंगा 40 लाख रुपए की।
बोले चिंता मत करो, मैं एग्रीमेंट के समय बैठा हूंगा या मुझसे ही एग्रीमेंट कर लो, वो मेरा छोटा भाई है, मैं तुम्हें वहाँ से जो पेमेंट दिलवाऊँगा वो मैं तुम्हें पेमेंट 43 लाख रुपीज का दिलवाऊँगा, 43 लाख रुपए का दिलवाऊँगा। बोले एग्रीमेंट अभी मेरे साथ कर लो, और अब अगर मुझसे एग्रीमेंट अभी नहीं करना चाहते हो तो एक ही संग जब भी एग्रीमेंट करो मुझे बुला लेना, मैं वहाँ बैठ जाऊँगा और मैं लिखवा दूँगा, भले ही मार्केट में 40 लाख रुपए प्राइस चल रहा है, लेकिन मैं तुम्हें वहाँ पे दिलवाऊँगा 43 लाख रुपीस तुम्हें दिलवा दूँगा। तो तुम्हारे तो पूरे 10 लाख रुपए तुम्हें पूरे मिल जाएँगे, 7 लाख मैंने दे दिए, लेकिन 43 लाख रुपीस तुम्हें यहाँ पे मिल गए। अब फर्क क्या हुआ इस पूरे ट्रांजैक्शंस का? सी तो जीरो पे आ गया, सी को तो क्या मुझे क्या फर्क पड़ता है, मैं तो जीरो पे आ गया। बी की इनकम 3 लाख रुपए से इंक्रीज कर गई और ए की इनकम 3 लाख रुपए से कम कर गई। बी को जो पेमेंट 40 लाख का करना, ए को जो पेमेंट 40 लाख का करना चाहिए था उसकी जगह 43 लाख का पेमेंट किया, तो ए की इनकम तो 3 लाख रुपए से कम कर गई और बी ने जो पेमेंट 10 लाख का करना 7 लाख कम पेमेंट किया, 3 लाख रुपए से इंक्रीज कर गई। यहाँ टैक्स का रेट 20% है और यहाँ टैक्स का रेट 30% है। अब बताओ टैक्स बच गया। ये आपस में ट्रांजैक्शंस करते तो हम बोल देते INTERNATIONAL TRANSACTION है और हम एएलपी लगा देते। उन्होंने गेम खेला, एक मोहरा बीच में बैठा दिया सी, और सी मोहरे को बिठा के उसके थ्रू ट्रांजैक्शंस किया। बी सी को सी से खरीदता था और सी ए को बेचता था, और इस तरीके से उन्होंने क्या किया, प्राइस को मैनिपुलेट किया कि इस तरीके से ए बी की इनकम बढ़ जाती है और ए की इनकम कम हो जाती है। ए की बी की इनकम को 3 लाख रुपए से बढ़ा दिया और जहाँ टैक्स का रेट था वहाँ इनकम को कम कर दिया। अब मैं बोलूं कि ए का जो सी के संग ट्रांजैक्शन हुआ, हमें इंडिया से तो मतलब है, ये INTERNATIONAL है या नहीं है? INTERNATIONAL नहीं है, क्योंकि ए और सी तो आपस में एसोसिएटेड है ही नहीं, नॉट द एसोसिएटेड। तो फिर इस तरीके से जब सरकार ने देखा किसी तीसरे आदमी के थ्रू भी इस तरीके से टैक्स बचाया जा रहा है, तो उन्होंने सबसेक्शन 2 बनाया। क्या लिखा? A transaction entered into by an enterprise with a person other than a associated and other than, other than associated, जो एसोसिएटेड नहीं है shall be deemed to be INTERNATIONAL, deem इसको भी INTERNATIONAL मान लेंगे और ये मानेंगे entered into between two associated, हम इसको भी एसोसिएटेड वाला ही मान लेंगे और INTERNATIONAL मानेंगे। लेकिन कब? If there exist a prior agreement in relation to the relevant transactions. अगर एक एग्रीमेंट पहले से था already between such other person and the associated enterprises, मतलब क्या हुआ, ये जो एग्रीमेंट हुआ था, ये जो इनके बीच में एग्रीमेंट, इनके बीच में एग्रीमेंट हो चुका था।
सी और बी के बीच में। और वो एग्रीमेंट किस ट्रांजैक्शंस के लिए हुआ था? ए और सी के ट्रांज-, मैंने यही तो बोला, बी ने क्या कहा, बी ने कहा चिंता मत करो, मेरे संग एग्रीमेंट कर लो तुम, ए के संग क्या प्राइस लगेगा, मैं करने को तैयार हूँ। तो ए और सी के बीच में जो भी ट्रांजैक्शन हुआ उसका एग्रीमेंट पहले से बी और सी के बीच में हो चुका था। लैंग्वेज को पढ़ना सीखो क्या लिखा हुआ है। वो कहते हैं नॉट एसोसिएट को भी हम मानेंगे international if there exist a prior agreement between such other person मतलब सी एंड द एसोसिएटेड मतलब बी। एंटरप्राइज तो हो गया ए, ए को तो बोलूँगा एंटरप्राइज, बी को बोलूँगा एसोसिएटेड एंटरप्राइज, सी को बोलूँगा other person. If there exist a prior agreement in relation to relevant transaction between such other person मतलब सी एंड द एसोसिएटेड, मतलब ट्रांजैक्शंस तो इंडिया वाले का हो रहा है, लेकिन एग्रीमेंट किसने बनाया हुआ है? एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस ने, उसको बोलेंगे। या फिर दूसरी बात वो कहते हैं चलो एग्रीमेंट नहीं था, एग्रीमेंट हम इन दोनों के बीच में ही करवाते हैं। किसके बीच में करवाते हैं? ए और सी के बीच में ही करवाते हैं। ए और सी ही मिलकर एग्रीमेंट करेंगे। The terms of relevant transactions are determined in substance between such other person C and associated B. Agreement तो ए और सी के बीच में हुआ, लेकिन टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होंगे उसमें ए ने कोई रोल प्ले नहीं किया, बी और सी ने मिलकर डिसाइड किया टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होने चाहिए। तो इस एग्जाम्पल पे हम दोबारा आते हैं। जो ए और सी के बीच में ट्रांजैक्शंस हुआ उसको हम मान लेंगे एसोसिएटेड एंटरप्राइज अगर दो में से एक काम हो जाता है। जो ए और सी के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ उसका एग्रीमेंट किसके बीच में हुआ था? बी और सी के बीच में पहले से ही हो गया था, और बी ने सी से कह दिया था ये एग्रीमेंट लो, इस प्राइस पे तुम्हारा ए के सी एग्रीमेंट होगा। या फिर ट्रांजैक्शंस तो ए और सी के बीच में ही एग्रीमेंट हुआ, लेकिन ए और सी के बीच में उस ट्रांजैक्शंस के टर्म्स कंडीशंस क्या होंगे वो ए और सी ने डिसाइड नहीं करे, वो बी और सी ने मिलकर डिसाइड करे। तो ए और सी के बीच में जो ट्रांजैक्शंस हुआ होगा उसको बोला जाएगा डीम्ड इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस, और उसको भी मान लेंगे। लेकिन अब एक दिक्कत बहुत बड़ी आ गई। अब दिक्कत क्या आ गई? इंटरनेशनल के लिए हमने इसको एसोसिएटेड तो मान लिया सी के लिए, लेकिन ऊपर वाले पॉइंट में लिखा था एक का, अब ये रेसिडेंट था, ये रेसिडेंट था और ये नॉन रेसिडेंट, और सी सपोज करते हैं रेसिडेंट है, ये इंडिया में ही था सपोज करते हैं। जो तीसरा मोहरा बैठाया गया वो इंडिया के अंदर ही बैठाया गया था। अब वो कहते हैं ऊपर तो लिखा हुआ, हमने ये बोल दिया कि ए और सी के बीच में जो ट्रांजैक्शंस होगा उसको हम मान लेंगे ट्रांजैक्शन बिटवीन एसोसिएटेड, लेकिन उसमें से उन दोनों का एक का नॉन रेसिडेंट होना तो जरूरी है। तो फिर एक्ट में आखिरी लाइन लिखी गई, और आखिरी लाइन क्या लिखी गई? वेयर द एंटरप्राइज और एसोसिएट एंटरप्राइज और both them are non resident. मतलब ए और बी में तो कम से कम एक नॉन रेसिडेंट हो, irrespective of whether such other person is non resident और नॉट. हम तीसरे पर्सन का नहीं देखेंगे अगर वो दोनों जो, जो स्टार्टिंग में शुरू किया वो आपस में अगर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए हैं, वो एसोसिएटेड हैं, तो तीसरा वाला चाहे रेसिडेंट हो चाहे नॉन रेसिडेंट हो, हम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस मान लें। तो वो कह रहे हैं अगर ए और बी में से कम से कम एक नॉन रेसिडेंट था जो एसोसिएटेड थे, तो हमें ये फर्क नहीं पड़ेगा सी का स्टेटस क्या है, सी रेसिडेंट भी हो सकता है या सी नॉन रेसिडेंट भी हो सकता है। अभी तक पेपर में एक बार भी लिखने के लिए नहीं आई है ये डेफि-, हाँ इंटरनेशनल की डेफिनेशन में तो लिखना ही पड़ेगा, I am sorry बेटा, जब पहला भी पॉइंट लिखना पड़ेगा दूसरा भी लिखना पड़ेगा। तो एक ट्रांजैक्शंस अगर अदर देन एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस के बीच में होता है उसको मानेंगे international transaction between the associated enterprises अगर दो में से एक काम हो रहे हैं। There exist the prior agreement between such other person and the associated enterprises. उस ट्रांजैक्शंस का एग्रीमेंट पहले ही दो लोगों के बीच में बन चुका था, किसके बीच में? एसोसिएटेड और सच अदर पर्सन। या फिर उस, उस एग्रीमेंट के जो टर्म्स एंड कंडीशन सब्सटेंस में थे मैक्सिमम, वो किसने मिलकर डिसाइड करे थे? सच अदर पर्सन और द एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस। और आखिरी बात, और such other person whether he is resident और नॉन रेसिडेंट, चाहे वो रेसिडेंट हो चाहे नॉन रेसिडेंट हो, अगर ये सब कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो इस ट्रांजैक्शंस को बोला जाएगा deemed international transactions. Is that clear? समझ में आया बहुत अच्छे तरीके से आपके लिए? तो दूसरी डेफिनेशन भी हो गई 92 बी, पेपर में दो बार आ चुकी है। सेक्शन याद कर लेना 92 बी, 92 सी भी गलत सेक्शन है, आपको 92 बी लिख के आना पड़ेगा। अब मैं टीच करूँगा एक बहुत शानदार सेक्शन जो पेपर में फ्रीक्वेंटली, फिर मैं कहता हूँ केवल एमसीक्यू के तरीके से आया हुआ है बार बार, और 2 मार्क्स का आता है, लेकिन आता तो है। 2 नंबर बहुत होते हैं जिसके रह जाते हैं 199, उससे 2 नंबर की वैल्यू पूछो कितनी होती है। ढंग से करना। 92 बी ए सीरीज में टीच कर रहा हूँ जिससे कि आपको सेक्शंस मैक्सिमम याद रह जाएँ। 92 सी एप्लीकेबिलिटी और non applicability, 92 A definition of associated enterprises, 92 B definition of the international transaction, और 92 बी ए को 2012 में इंक्लूड किया गया था। फाइनेंस एक्ट 2012, आज से 10 साल पहले ये सेक्शन मेरे सामने इनकम टैक्स में आया था, 92 B A specified domestic transactions. सरकार ने कहा हम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे तो एएलपी लगाते हैं, जो आपके डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस हैं उस पर भी हम लगाएँगे एएलपी।
और उन एएलपी हम लगाएँगे जिससे कि एक बहुत अच्छी वैल्यू निकल के आए, साइंटिफिक तरीके से वैल्यू निकल के आए, किसी भी तरीके का डिस्प्यूट अराइज नहीं हो, इसलिए उस पर भी एएलपी लगाई जाएगी। लेकिन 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 जितने भी ट्रांजैक्शंस स्पेसिफाइड के अंदर कवर किए गए, जैसे 80A section, 80IA subsection 8, इन सब में फेयर मार्केट वैल्यू लिखा था। 80IA 10, ten double A, one one five B A B, अभी इनके बारे में बात करूँगा, लेकिन इनको स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन तभी माना जाएगा जिस पे बेस्ड एमसीक्यू आता है, where the aggregate of such transactions entered into by assessee in the previous year exceeds a sum of rupees 20 crore. बस ये समझो मैंने आपको दो नंबर दिलवा दिए, बस यही क्वेश्चन आता है। स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस कब माना जाता है? 92 बीए में जो ट्रांजैक्शंस लिखे हुए हैं एग्रीगेट, मतलब अगर एक से ज्यादा भी सेक्शंस एप्लीकेबल हो रहे हैं तो सबका ट्रांजैक्शंस टोटल करो, अगर वो 20 करोड़ को एक्सीड कर रहा है तो स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस माना जाएगा। इसका मतलब अगर ट्रांजैक्शंस की वैल्यू 20 करोड़ को एक्सीड नहीं करेगी तो एफएमबी ही एप्लीकेबल रहेगा, तो फेयर मार्केट वैल्यू ही देखी जाएगी, क्योंकि फिर उसको स्पेसिफाइड डोमेस्टिक बोल ही नहीं सकते हैं। 92 के अकॉर्डिंग एएलपी तभी एप्लीकेबल होगी जब स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन होगा जो 92 बीए में लिखा हुआ है। और 92 बीए कहता है हम स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस तभी बोलेंगे जब एग्रीगेट वैल्यू ऑफ ट्रांजैक्शंस जो जो यहाँ पे लिखे हुए हैं 20 करोड़ को एक्सीड कर रहा होगा। अगर 20 करोड़ को एक्सीड नहीं करेगा, you may not call them specified domestic transaction, and if these are not the specified domestic transactions, ALP 92 के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल हो ही नहीं सकती है। इसका मतलब अब इस पे लगाया जाएगा फेयर मार्केट वैल्यू, एएलपी नहीं लगाया जाएगा। तो पहले तो ये बात मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दी। अब मैं तुम्हें एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, उस एग्जाम्पल के सारे सारे सेक्शंस आपको जितने लिखे हैं समझ में आए, सारे समझ में आ जाएँगे आपके लिए। और एग्जाम्पल का न-, मैं आपको बता रहा हूँ 92 BA, specified domestic transaction. एक सेक्शन होता है deduction 80IA, deduction under section 80IA। Infrastructure facilities का अगर आपका बिजनेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज का अगर आपका बिजनेस है तो आपको डिडक्शन का बेनिफिट मिलता है एआई, जो बहुत बड़े अमाउंट का होता है, बहुत ज्यादा अमाउंट का होता है 80IA का डिडक्शन। हम इस बिजनेस को, जिस बिजनेस को ये डिडक्शन मिलता है उसको इस सेक्शन में बोलेंगे एलिजिबल डिडक्शन।
एलिजिबल बिजनेस, एलिजिबल बिजनेस का मतलब माना जाएगा वो बिजनेस जो एट्टी आई ए के लिए एलिजिबल है। स्टार्टिंग में 100% तक का बेनिफिट मिल जाता है, स्टार्टिंग के सालों में 100% तक का बेनिफिट मिल जाता है। अब एक असेसी है, उसके दो बिजनेस हैं, एक असेसी है उसके दो बिजनेस हैं, एक हो गया एलिजिबल बिजनेस और एक हो गया not eligible business. Not eligible जिसको एट्टी आई ए का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब इनके बीच में ट्रांजैक्शन हुआ, ये ट्रांजैक्शन इनके बीच में हुआ और ट्रांजैक्शन किस तरीके से हुआ ध्यान से देखना। गुड्स बेची गई और यहाँ पेमेंट लिया गया, तो थोड़ा जल्दी समझ में आ जाएगा। सपोज करते हैं 40 लाख की गुड्स के लिए सेल किया गया, जो फेयर मार्केट वैल्यू 40 लाख थी, और पेमेंट रिसीव कर लिया गया 10 लाख रुपए, 50 लाख रुपए का। आप दो अलग-अलग बिजनेस के बीच में भी तो ट्रांजैक्शंस दिखाते हो। मैं अभी 92 बी ए नहीं पढ़ा रहा हूं, एक सेक्शन 80 आई ए की डिडक्शन है, उसके अंदर मैं एक छोटी सी बात आपको बता रहा हूं। तो एलिजिबल ने गुड्स ट्रांसफर करी नॉट एलिजिबल के लिए, नॉट एलिजिबल ने पेमेंट कर दिया 10-50 लाख रुपए का, तो एलिजिबल बिजनेस की इनकम इस ट्रांजैक्शन से 10 लाख रुपए इंक्रीज कर जाएगी और यहाँ इनकम 10 लाख रुपए से डिक्रीज कर जाएगी। हाँ जी सर, बिल्कुल ठीक। 10 लाख रुपए से आपकी इनकम इंक्रीज करेगी इस ट्रांजैक्शन से, लेकिन अल्टीमेटली एट्टी आई ए का डिडक्शन लेके आप 10 लाख रुपए की अपनी इनकम को कम कर लोगे। अब इसने यहाँ पे लिखा एलिजिबल बिजनेस से मेरी इनकम होती है, इसने कहा 80 लाख रुपए की टोटल इनकम, इनकम की बात कर रहा हूं। और नॉन एलिजिबल से जो मेरी इनकम हुई, बिजनेस से इनकम, वो 50 लाख रुपए की हुई, वो 60 लाख मान लेते हैं। तो इसने कहा मेरी जीटीआई हो गई 1 करोड़ 40 लाख। इसने कहा मुझे डिडक्शन का बेनिफिट चाहिए अंडर सेक्शन 80 आई ए, और एलिजिबल के 100% के बराबर मिल जाता है, 80 लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम कर लिया और इसने टोटल इनकम अपनी दिखा दी 60 लाख रुपए, और 60 लाख रुपए पे टैक्स पे करने को तैयार है। लेकिन अगर देखा जाता ये ट्रांजैक्शन 40 लाख पे ही किया जाता तो एलिजिबल वाला बिजनेस तो 70 लाख रुपए का आता और नॉट एलिजिबल भी 70 लाख का, अच्छा सत्तर सत्तर लाख हो जाता दोनों।
अब अगर इसने ये ट्रांजैक्शन सही किया होता तो ये 70 लाख रुपए पे आता, 80 लाख की जगह 10 लाख रुपए प्रॉफिट कम होता, तो डिडक्शन यहाँ केवल कितना मिलता, 70 लाख रुपए का मिलता। और 70 लाख का डिडक्शन मिलता तो इनकम भी 70 लाख रुपए निकल के आती आपकी यहाँ पे। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो चीटिंग उसने क्या करी, उसने एलिजिबल बिजनेस वाली इनकम को बढ़ा दिया। और क्यों बढ़ा दिया एलिजिबल वाली के लिए? क्योंकि वो डिडक्शंस के लिए क्वालिफाई करता है। कितना भी बढ़ा दो डिडक्शन 100% मिल जाता है at the rate of 100%। तो 80 लाख का 80 पूरा माइनस कर लिया। तो फिर असेसिंग ऑफिसर क्या करेगा, असेसिंग ऑफिसर सेक्शन इंपोज कर देगा जो 80 आई ए के अंदर ही लिखा हुआ है, सब सेक्शन 8, 80 आई ए सब सेक्शन 8, और इसमें लिखा हुआ है for the purpose of deduction, इसमें लिखा हुआ है for the purpose of deduction, for the purpose of deduction. वो इस ट्रांजैक्शंस को देखेगा अगर एफएमबी पे होता तो, अगर एफएमबी पे होता तो वो कहता देखो एलिजिबल वाले का जो प्रॉफिट निकल के आता फिर वो 70 लाख रुपए निकल के आता, तो वो इनकम को रिकम्प्यूट करेगा, वो यहाँ जीटीआई लिखेगा 1 करोड़ 40 लाख, और डिडक्शन केवल जो अलाउ करेगा वो आपको 70 लाख की डिडक्शन अलाउ करेगा और टोटल इनकम निकाल देगा 70 लाख रुपए। बात लॉजिकल है, इनकम टैक्स जरा भी बेईमानी तो नहीं कर रहा है ना, इनकम टैक्स बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। अगर ये ट्रांजैक्शंस एफएमबी पर ही हुआ होता, फेयर मार्केट वैल्यू पे ही हुआ होता, तो एफएमबी निकालेगा, एफएमबी 40 लाख रुपए निकल के आएगी। वो बोलेगा अगर तुमने 40 लाख रुपए ही रिसीव करे होते 50 की जगह, तो एलिजिबल बिजनेस की इनकम आपकी निकल के आई होती 70 लाख रुपए निकल के आई होती, और 70 लाख का 100% होता है आपके लिए 70 लाख, इसलिए डिडक्शन आपको 1 करोड़ 40 लाख में 70 लाख का मिलना चाहिए। और देखो इनकम 10 लाख रुपए से बढ़ा दी गई और टोटल इनकम को ये मत बोल देना इनकम 10 लाख रुपए से बढ़ा दी जाएगी, for the purpose of deduction लिखा हुआ है, डिडक्शन सही निकालने के लिए वो ट्रांजेक्शन की फेयर मार्केट वैल्यू निकालेगा, उसके अकॉर्डिंग डिसाइड करेगा कितनी डिडक्शंस होनी चाहिए, और डिडक्शन होनी चाहिए 70 लाख रुपए की, और 70 लाख रुपए कर देगा। असेसी ये कहता है कि आप सर एफएमबी क्यों निकाल रहे हो इसकी, आप इसकी एएलपी क्यों नहीं निकालते हो। अब यहाँ से मैं एंटर करता हूँ दूसरे के अंदर, तो इसकी एएलपी क्यों नहीं निकालते हो। मैंने सेम ट्रांजैक्शंस जो किया था नॉट एलिजिबल के थ्रू किया था, मैंने बाहर वालों के भी गुड्स के लिए बेचा था, और मैंने बाहर वालों से भी जो पेमेंट रिसीव किया था वो 50 लाख रुपए रिसीव किया था। आप कहते हो एफएमबी 40 लाख रुपए चल रही है, 40 मार्केट में क्या चल रहा है मुझे इससे मतलब नहीं है। मैं सेम ट्रांजैक्शंस और बाहर के लोगों से दिखा दूँगा, जब मैंने उन्हें गुड्स को बेचा, सेम क्वांटिटी की सेम गुड्स को बेचा, तो मैंने पेमेंट रिसीव किया 50 लाख रुपए। तो जो नॉट एसोसिएटेड है उससे अगर आपने 50 लाख रुपए की गुड्स को अगर खरीदा, मतलब 50 लाख रुपए आपने रिसीव करे।
तो इसका मतलब आप बाहर वालों से भी 50 लाख रुपए रिसीव करते हो तो एएलपी आपकी 50 लाख रुपए हो गई अगर देखा जाए तो। तो आपने ट्रांजैक्शन सही प्राइस पे किया था। वो कहता है एएफएमबी आपकी 40 लाख है, वो कहता है एएलपी निकालो, एएलपी तो 50 लाख रुपए निकल के आएगी। मुझे क्या मतलब एक्स वाई जेड कितने पर ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, मेरे दो ट्रांजैक्शंस देखो ना, मैं नॉन एलिजिबल को चीजें बेचता हूँ तो 50 लाख रुपए लेता हूँ, मैं बाहर वालों को बेचता हूँ तो आप देख लो मैं कितना पैसा रिसीव करता हूँ, सेम चीज बेच रहा हूँ, सेम टर्म्स एंड कंडीशंस आप अप्लाई कर दो और देख लो मुझे क्या प्राइस मिल रहा है, वो एएलपी बन जाएगी। और एएलपी के हिसाब से आप डिसाइड करो कि मैंने बेईमानी करी है या नहीं करी है। देखो एफएमबी डिस्प्यूटेड हो गई, अगर ये प्रूव कर दे कि इसने गुड्स बाहर वालों को सेम क्वांटिटी की सेल करी थी और 50 लाख के आसपास ही, इसीलिए डिमांड चल रही है बहुत ज्यादा कि इनकम टैक्स में जहाँ 80, जहाँ जहाँ एफएमबी लिखा हुआ है उस एफएमबी को एएलपी से रिप्लेस करो। तो सेक्शन 80 आई ए था, उस 80 आई में डाला गया है सेक्शन 80 आई ए 8, और 80 आई ए 8 ये कहता है कि अगर एक ही असेसी के दो बिजनेस हैं, एक एलिजिबल और एक नॉट एलिजिबल, तो असेसी क्या करेगा, असेसी अपने ट्रांजैक्शंस को, वो असेसिंग ऑफिसर क्या करेगा, उस ट्रांजैक्शंस की फेयर मार्केट वैल्यू देखेगा for the purpose of deduction under section 80 I A. लेकिन अगर ये स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन बन गया, मतलब ट्रांजैक्शंस की वैल्यू अगर 20 करोड़ को एक्सीड कर गई, तो फिर हम इसको बोल देंगे स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन, और जैसे ही स्पेसिफाइड बन जाएगा वैसे ही 92 एप्लीकेबल हो जाएगा, फिर असेसिंग ऑफिसर एफएमबी नहीं लगा सकता है, फिर डिडक्शन के पर्पज से असेसिंग ऑफिसर को यहाँ पे भी एएलपी ही निकालनी पड़ेगी। इसी का एक छोटा भाई है नाइनटी एट्टी आई ए का, इसको कहा जाता है एट्टी आई ए टेन। ये मैंने पढ़ाया था 8, अब मैं पढ़ा रहा हूं एट्टी आई ए टेन। एट्टी आई ए टेन क्या कहता है, एक ये असेसी हो गया और एक एनी अदर पर्सन हो गया, और वर्ड लिखा हुआ है क्लोज रिलेशन, इन दोनों के बीच में क्लोज रिलेशन है। इसका जो बिजनेस है वो एलिजिबल है और इसका नॉन एलिजिबल है। एलिजिबल का मतलब समझ रहे हो ना, जो एट्टी आई के लिए। अब यहाँ से यहाँ पे गुड्स के लिए बेचा गया और यहाँ पेमेंट रिसीव किया गया, सेम है, वहाँ पे अपने ही दूसरे बिजनेस की हेल्प ली, अब गुड्स के लिए सेल किया गया और पेमेंट रिसीव किया गया। पेमेंट रिसीव किया गया 70 लाख रुपए। असेसिंग ऑफिसर ने कहा आपने कम पेमेंट रिसीव किया है, बोले नहीं साहब मैं 70 लाख रुपए रिसीव करता हूं। बोला मैं तो एफएमबी निकालूँगा, और असेसिंग ऑफिसर ने एफएमबी निकाली तो निकल के आई 85 लाख रुपीस। बोले देखो मैंने कहा था मार्केट में 85 लाख रुपीस चल रहा है, और क्योंकि तुम्हारे क्लोज रिलेशंस थे, क्लोज रिलेशंस, और इस वजह से आपने क्या किया, आपने जो पैसा रिसीव किया वो कम रिसीव किया 70 लाख, इससे कि आप जो एफएमबी निकल के आई बेटा वो निकल के आई आपके लिए, एक मिनट बेटा, एफएमबी हम ज्यादा ही तो लेके चल रहे हैं ना, कम मैंने कितनी ली थी बेटा यहाँ पे एफएमबी, अभी कमी तो लेनी पड़ेगी है बेटा। तो जो आपने गुड्स जो एफएमबी निकाली वो निकल के आती है, सपोज करते हैं 55 लाख, सॉरी बेटा, और आपने पेमेंट ज्यादा रिसीव कर लिया, 70 लाख का रिसीव कर लिया, तो इससे क्या हुआ, आपकी इनकम ये वाली तो 15 लाख रुपए से इंक्रीज कर गई और इसकी इनकम 15 लाख रुपए से डिक्रीज कर गई। अब असेसी की इनकम 15 लाख से इंक्रीज कर भी गई तो वो टेंशन में नहीं है, फिर पूरा 15 का 15 लाख वो क्या करेगा, एट्टी आई ए में डिडक्शन क्लेम कर लेगा, और इसको कम टैक्स पे करना पड़ा, और दोनों भाई थे आपस में, क्लोज रिलेशंस था, दोनों ने इस तरीके से टैक्स बचा लिया। तो सरकार कहती है अगर एक असेसी के पास एलिजिबल है और दूसरे के पास नॉन एलिजिबल है और बिजनेस को इस तरीके से ट्रांजैक्ट किया गया है कि एलिजिबल वाली इनकम को बढ़ा दिया गया है और नॉन एलिजिबल वाले को कम कर दिया गया है, तो for the purpose of deduction इसकी एफएमबी निकाली जाएगी। असेसिंग कहेगा आपने 70 लाख रुपए ज्यादा रिसीव कर लिया है डिडक्शंस के पर्पज से, हम आपकी एफएमबी निकालेंगे जो 55 लाख रुपीस निकल के आएगी। तो अगर 55 लाख रुपीज ही आप रिसीव करते तो डिडक्शंस का अमाउंट आपको कम मिलना चाहिए था, डिडक्शन आपको 15 लाख रुपए से कम मिलनी चाहिए थी, आपका प्रॉफिट अल्टीमेटली 15 लाख से इंक्रीज कर गया होगा, तो फिर डिडक्शन आपकी 15 लाख रुपए से कम कर दी जाएगी और डिडक्शन 15 लाख रुपए से कम कर दी जाएगी, इसका मतलब आपकी इनकम 15 लाख रुपए से इंक्रीज कर जाएगी और आपको उस 15 लाख रुपए पर टैक्स पे करना पड़ जाएगा। तो जब एक ही, एक ही असेसी दो बिजनेस अपने यूज करता है तो एट्टी आई ए एट लगाते हैं इस काम के लिए। लेकिन जब आप इस, इस तरीके से करते हैं, बाहर वालों की हेल्प लेते हैं, लेकिन वर्ड लिखा हुआ है क्लोज रिलेशंस, क्लोज रिलेशंस के मतलब बाहर वालों के पास कोई और क्यों तुम्हें ज्यादा पेमेंट देगा, जो क्लोज रिलेशंस है वही तुम्हें ज्यादा पेमेंट देंगे। वो कहेंगे अच्छा भाई टैक्स बच जाएगा, बोले हाँ टैक्स बच जाएगा। बोले कैसे? बोले देख तेरी इनकम तो कम हो जाएगी, तुझे कम टैक्स पे करना पड़ेगा। बोले मेरे 15 लाख जाएगा भी तो, बोले घर का पैसा तो घर के अंदर ही आएगा, तू मुझे 15 लाख ज्यादा दे दे, बोले तुम्हें ज्यादा टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। बोले मुझे नहीं करना पड़ेगा, मैं तो एट्टी आई ए में पूरा का पूरा डिडक्शन क्लेम कर लूंगा, मेरा टैक्स तो वैसे ही जीरो हो जाएगा उसको क्लेम करने की वजह से, लेकिन तेरा टैक्स तो बढ़ जाएगा। तो दोनों ने मिलकर टैक्स बचा लिया, इसको कहा जाता है एट्टी आई ए सबसेक्शन 10। तो यहां पे यही लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है एट्टी आई एट के अंदर, पहले ये पढ़ो, हम स्पेसिफाइड पे वापस आएंगे, पहले ये पढ़ो। Where any goods or services held for the purpose of eligible business are transferred to any other business carried on by assessee.
बिजनेस दूसरा भी असेसी का होना चाहिए, या फिर where any goods or services held for the purpose of any other business carried on by assessee are transferred to eligible business. दोनों में क्या है, पहले में क्या रहे हैं, एलिजिबल से नॉन एलिजिबल को ट्रांसफर किया गया और दूसरे में नॉन एलिजिबल से एलिजिबल को किया गया। ये तो मैंने बता दिया। दोनों केस में आप इनकम को इंक्रीज कर सकते हो। जब पेमेंट रिसीव कर रहे हो तो ज्यादा रिसीव कर दो, जब पेमेंट दे रहे हो तो कम। हमें एलिजिबल वाले का प्रॉफिट बढ़ाना है। क्यों बढ़ाना है? क्योंकि ज्यादा डिडक्शंस क्लेम करके हम तो जीरो कर लेंगे और दूसरे का टैक्स कम हो जाएगा। तो अगर आप गुड्स को बेच रहे हो तो पेमेंट रिसीव कर रहे हो तो ज्यादा रिसीव कर लो, गुड्स को खरीद रहे हो, गुड्स को सेल पेमेंट कर रहे हो तो पेमेंट आप कम करो, कम करोगे तो भी आपकी इनकम बढ़ जाएगी। तो दोनों बातें इसके अंदर लिखी हुई हैं, चाहे गुड्स को सेल करके चाहे गुड्स को परचेज करके, किसी भी तरीके से अगर इनकम को बढ़ाया जा रहा है। और क्या लिखा है, एंड इन आइदर केस, दोनों में से किसी भी केस में consideration for such transfer recorded in the accounts of the eligible business does not correspondent to the market value of such goods or services on the date. FMB पे रिकॉर्ड नहीं किया गया है इस ट्रांजैक्शंस के लिए, then for the purpose of, for the purpose of deductions, for the purpose of deduction under this section, the profit or gains of such eligible business shall be computed as if transfer had been made at the market value. तो असेसिंग ऑफिसर ये अज्यूम करेगा अगर मार्केट वैल्यू पे ही ट्रांजैक्शन होता तो कितना प्रॉफिट आता, डेफिनेटली प्रॉफिट कम आएगा। प्रॉफिट कम आएगा तो आपका डिडक्शन कम हो जाएगा और डिडक्शन कम हो जाएगा तो आपकी इनकम बढ़ जाएगी और आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। एट्टी आई ए में भी, एट में भी लिख दिया गया, बोला अगर हम इसको स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस बना देते हैं तो फिर हम एएलपी यूज करेंगे। एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है मार्केट वैल्यू का मतलब होगा the price that which would और service would ordinarily fetch in the open market. बोले जनरल मतलब तो ये माना जाएगा। बोले लेकिन अगर इंटरनेशनल में ये 92 बीए की डेफिनेशन में फॉल कर गई, और वो कब फॉल करेगी, जब ट्रांजैक्शंस की वैल्यू 20 करोड़ को एक्सीड कर जाएगी। तो बोल रहे हैं फिर मार्केट वैल्यू का मतलब ओपन मार्केट वाली वैल्यू नहीं होगी, तो फिर उसका मतलब क्या हो जाएगा, एएलपी हो जाएगा एज पर सेक्शन 92। तो यहाँ असेसी के दो बिजनेस हैं, लेकिन एट्टी आई ए एट को भी पढ़ो आप, जरूर पढ़ो। Where it appears to the assessing officer that owing to close connection between assessee carrying on the eligible business and other person. यही मैंने बोला, अब अदर पर्सन आ गया, अभी एलिजिबल असेसी के दो बिजनेस थे, अब other person, close relations, assessee का एलिजिबल, दूसरे का non eligible. The course of business transacted between them जो उनके बीच में ट्रांजैक्शन हुआ बिजनेस का वो इस तरीके से हुआ, produces to the assessee more than the ordinary profit, कि उसकी वजह से असेसी को ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। उनके बीच में जो बिजनेस ट्रांजैक्ट हुआ वो इस तरीके से हुआ, असेसी को ज्यादा हो रहा है विच माइट बी एक्सपेक्टेड, मतलब जो होना चाहिए था उससे ज्यादा प्रॉफिट असेसी को हो रहा है। तो ज्यादा पैसा कौन कमाता है? क्योंकि डिडक्शन की वजह से जीरो कर ही लोगे ना, दूसरे आदमी की इनकम कम करवा दो जिससे कि वो टैक्स बचा ले, अपना प्रॉफिट बढ़ा भी लो, लेकिन एट्टी आई लगा के तो कम हो ही जाएगा। तो assessing officer shall in computing the profit and gains of such business, मतलब eligible for the purpose of computing deduction, take the amount of profit as may be reasonably deemed to have been derived, मतलब एफएमबी। रीजनेबली जो मार्केट के हिसाब से होना चाहिए हम एफएमबी पे देखेंगे। लेकिन इसमें भी लिख दिया गया अगर ये स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस की कैटेगरी में आ गया तो reasonably deemed to have been derived का मतलब हो जाएगा एएलपी एज पर सेक्शन 92 एफ। अब मेरी बातें समझ में आई आपके लिए बेटा? आते हैं वापस डेफिनेशन पे। तो 92 बी ए कहता है हम कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस छांटते हैं जो बिजनेस को बहुत ज्यादा इंपैक्ट करते हैं और एफएमबी लगाने के बाद हो सकता है असेसी को जस्टिस नहीं मिल पा रहा हो। अब बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं, बड़ी-बड़ी कंपनी जो इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज में इन्वॉल्व होती हैं बहुत सारी, और वो उनके दो-दो बिजनेस होते हैं, एलिजिबल भी होती हैं, नॉन एलिजिबल भी होते हैं, उनके बीच में भी ट्रांजैक्शंस होता है। और वो सरकार से बार-बार कह रही थी सर एफएमबी लगाते हो तो हमें डिडक्शंस का बेनिफिट नहीं मिल पाता है पूरा, आप हमारी एएलपी देखो ना, आप एफएमबी के बेस पे क्यों कर रहे हो, आप मार्केट में ओपन मार्केट का प्राइस क्यों देख रहे हो, हमारे ही दो ट्रांजैक्शंस देख के डिसाइड करो ना। तो सरकार ने कहा ठीक है, एट्टी आई ए एट जहां जहां लिखा हुआ है इनकम टैक्स में, वहां जहां एफएमबी लिखा हुआ है हम एफएमबी को एएलपी से रिप्लेस कर देंगे। सरकार ने कहा सेक्शन एट्टी आई ए टेन जहां लिखा हुआ है उसमें भी एफएमबी लिखा हुआ है, उसको भी एएलपी से हम रिप्लेस कर देंगे। मैं बाकी सेक्शन बाद में, लेकिन कब करेंगे, जब ट्रांजैक्शंस की वैल्यू एग्रीगेट 20 करोड़ को एक्सीड कर जाएगी। अगर किसी के दोनों हैं, 8 वाला भी और 10 वाला भी है, और 8 वाला 12 करोड़ है और 10 वाला 7 करोड़ है, तो 12 और 7 21, 19 नहीं आया अभी, 12 और 13 ही था आपका 10 वाला, 12 और 13 25, अब ये हो गया आपके लिए 20 करोड़ को एक्सीड। तो जो ए से सी हैं इनका सबका एग्रीगेट, अगर कोई एक से ज्यादा इन ट्रांजैक्शंस में भी एंटर कर रहा है जो यहाँ लिखे हैं, तो एग्रीगेट लिखा हुआ है, एग्रीगेट ऑफ सच ट्रांजैक्शंस लिखा हुआ है, ऊपर जो भी ट्रांजैक्शंस हुए उनका एग्रीगेट 20 करोड़ को एक्सीड कर गया। तो इन सेक्शंस में जहां जहां एएलपी वो एफएमबी लिखा हुआ है उसकी जगह एएलपी लगा देंगे, मतलब इनको बोलना शुरू कर देंगे स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन। तो एक तो एट्टी आई एट को हम देखेंगे, एक हम देखेंगे एट्टी आई टेन को, दोनों पढ़ा के आ रहे हैं।
फिर इसके बाद जो आपका ये 80 आई ए से लेके 80 आई तक बाकी सेक्शन है, जैसे 80 आई ए बी होता है, आई ए तो पढ़ा दिया ऊपर, 80 आई बी होता है, 80 आई सी होता है, 80 I D होता है, 80 आई ई होता है और एक टेन डबल ए होता है, एस ई जेड में बिजनेस होता है। इसमें भी बहुत बड़े-बड़े बेनिफिट्स असेसी को मिलते हैं, खास तरीके का बिजनेस होगा। जैसे स्पेसिफिक इकोनॉमिक जोन में अगर मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो टेन डबल ए के अंदर हंड्रेड परसेंट आप कर सकते हो। ये सारे बिजनेस जो मैंने यहाँ पे लिखे ये बिल्कुल उसी तरीके से डिडक्शंस क्लेम करते हैं ज्यादा, जिस तरीके से एट्टी आई ए वाले मैंने एग्जाम्पल दिए। अब मेरी दो यूनिट्स हैं, एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन में मैन्युफैक्चरिंग करती है और एक स्पेसिफिक इकोनॉमिक जोन से बाहर है। अब मुझे पता है स्पेसि-, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन में यूनिट है उसका प्रॉफिट तो पूरा का पूरा टेन डबल ए में मैं माइनस कर ही लूंगा। उनके बीच में ट्रांजैक्शंस करवाया मैंने और ट्रांजैक्शन करवा के जो एस ई जेड वाली यूनिट है उसके प्रॉफिट को बढ़ा दिया बहुत ज्यादा, और जो डोमेस्टिक टैरिफ एरिया में यूनिट है मतलब एस ई जेड से बाहर है उसका प्रॉफिट कम कर दिया। अब उसका बढ़ गया, मैं टेंशन में नहीं हूं क्योंकि कितना भी प्रॉफिट बढ़ाओ मुझे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन क्लेम करना है, लेकिन बाहर वाले का तो इनकम टैक्स मैं कम कर रहा हूं। तो टेन जहां जहां बेनिफिट आपको हंड्रेड परसेंट या बहुत ज्यादा मिलता है वहां पे ये चीटिंग किया जाती थी। तो टेन डबल ए में भी ये हेल्प था, एट्टी आई ए बी में भी बड़ा बेनिफिट मिलता है, एट्टी आई बी में भी मिलता है, एट्टी आई सी में भी मिलता है, एट्टी I D में भी मिलता है, एट्टी आई ई में भी मिलता है। तो इन सब सेक्शंस में एट्टी आई ए एट और एट्टी आई टेन की तरीके से अलग से नहीं बनाए गए, इन सब के अंदर लिख दिया गया। क्या लिख दिया गया कि तुम्हारे लिए भी एट्टी आई ए एट और एट्टी आई ए टेन वाले provisions as it is apply हो जाएंगे विद चेंजेस। जैसे कि हम एक बात बोल दें और बाद में क्या लिखते हैं, सेम चीज apply, same as above, same as above, same as above. तो एट्टी आई ए तो पहला सेक्शन था, वहां तो दो सेक्शंस बना दिए गए, एट्टी आई एट बना दिया गया, एट्टी आई टेन बना दिया गया। अब वो एट्टी आई बी लिख रहे थे, बोले दोबारा से सेम बातें लिखें, असेसी के दो बिजनेस हैं एलिजिबल, बोले नहीं, उन्होंने एक लाइन डाल दी एक सेक्शन बना के, the provisions shall apply as applicable in section eighty I A eight and eighty I A ten. फिर उन्होंने एट्टी आई बी बना, एट्टी आई सी बनाया, बोले यहां भी क्यों लिखें, क्या लिख दिया, provisions are same as applicable as applicable in case of eighty I A eight, eighty I A ten. तो इन सारे सेक्शंस में, इन सारे सेक्शंस में एट्टी आई ए एट का रेफरेंस लिया गया है, एट्टी आई ए टेन का रेफरेंस लिया गया है। इसका मतलब ये हो गया एज it is सारे के सारे इनमें भी एफ एम बी एप्लीकेबल हो रही है, बस सेक्शंस लिखे नहीं गए, दूसरे सेक्शंस का रेफरेंस ले लिया गया। तो any transactions refer to in chapter six थे और section ten double A to which provisions of subsection eight और ten of section eighty I A are applicable.
तो वो वो सेक्शंस और ढूंढ लो जहां जहां एट्टी आई ए एट और एट्टी आई टेन को एज इट इज एप्लीकेबल किया गया है। तो हमारे पास कौन कौन से सेक्शंस हो गए? एट्टी आई ए हो गया, एट्टी आई ए बी हो गया, एट्टी आई बी हो गया, एट्टी आई सी हो गया, एट्टी आई डी हो गया, एट्टी आई ई हो गया और टेन डबल ए हो गया। इन सब में एफ एम बी लिखा हुआ है, सब में। अगर आपने ट्रांजैक्शंस किया एलिजिबल और नॉन एलिजिबल के बीच में या क्लोज रिलेशंस की वजह से किसी से ट्रांजैक्शंस किया तो उस ट्रांजैक्शंस को फेयर मार्केट वैल्यू पे देखा जाएगा डिडक्शंस का सही अमाउंट निकालने के लिए। लेकिन अगर एग्रीगेट 20 करोड़ को एक्सीड कर गया तो फिर हम इसको बोल देंगे स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस और एप्लीकेबल कर देंगे इसके ऊपर आर्म्स लेंथ प्राइस। इन सेक्शंस में जहां जहां एफएमबी लिखा हुआ है उसकी जगह एएलपी के लिए एप्लीकेबल कर दिया जाएगा। लेकिन आज से 2-3 साल पहले एक चीज इसके अंदर ई और ऐड कर ली गई, 115 B A B subsection 6, तो मैंने 115 बी ए बी 6 भी यहां पे लिख दिया। कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो करते हैं, न्यू मैन्युफैक्चरिंग, मैं जब कंपनी का टैक्सेशन टीच करूंगा तो 115 बी ए बी टीच करूंगा, उन पे केवल 15% रेट लगता है। वैसे कंपनी पे टैक्स का रेट 30% होता है या फिर 25% होता है, 15% कितना कम रेट हो गया। कुछ कंडीशंस होती हैं, अगर वो कंडीशंस आप सेटिस्फाई करने को तैयार हो तो हम केवल आप पे 15% का रेट लगाएंगे। अब आदमी को जैसे ही 15% किया गया, कंपनी के दिमाग, कंपनी का दिमाग का मतलब कंपनी को चलाने वालों का दिमाग चलने लगा। अब दो कंपनी, एक वो कंपनी और एक दूसरी कंपनी, सपोज करते हैं आपके लिए सब्सिडरी कंपनी। अब सब्सिडरी कंपनी जो थी वो इस कैटेगरी में फॉल नहीं कर रही थी, उनके बीच में ट्रांजैक्शंस होता था। अब वो क्या करेंगे, सब्सिडरी इनकम की कंपनी की इनकम तो कम करते रहेंगे और जो ये वाली कंपनी जो इस कैटेगरी में फॉल कर रही है उसकी इनकम को बढ़ाना शुरू कर देंगे। सब्सिडरी कंपनी तो 30% से टैक्सेबल होगी और ये वाली इनकम केवल 15% से होगी। तो अगर सेम मैनेजमेंट की दो कंपनी है तो वो क्या करेंगी, जो 30% से टैक्सेबल है उसकी इनकम को, अगर बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो उसकी इनकम को कम करेंगी और जो ये वाली कंपनी है बी ए बी में जो मेंशन्ड है इसकी इनकम को बढ़ाएंगी। बढ़ाएंगी भी तो क्या फर्क पड़ता है, टैक्स तो 15% से पे करना पड़ेगा। तो सरकार को जब पता लगा लोग ये कर रहे हैं तो 115 बी ए बी में सबसेक्शन 6 डाल दिया गया। और क्या लिखा, जो ऊपर पढ़वा के आ रहा हूं वही एट्टी आई की language, where it appears to the assessing officer owing to the close connection between the person to which this section applies and any other person or for any other reason. The course of business between them is so arranged that business transacted between them produces to the person more than the ordinary profit which might be expected to arise in such business.
तो इस बिजनेस में जो आपका वन वन बी ए बी वाला है इसमें ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है। Assessing officer shall, in computing the profit and gains of such business for the purpose of this section, take the amount of profit as may be reasonably deemed to have been derived. मतलब FMB निकालेगा और फिर FMB जो निकल के आएगा उस पर 15% लगाएगा। लेकिन नीचे क्या लिख दिया गया, अगर ये 92 BA की कैटेगरी में आ गई तो इस पे ALP के प्रोविजंस लगा दिए जाएँगे। तो पेपर में तो बस एक ही क्वेश्चन आता है, स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस के लिए ट्रांजैक्शंस की लिमिट कितनी होनी चाहिए, तो उसमें कई लिखे होते हैं, मोर देन 10 करोड़, मोर देन 5 करोड़, यहाँ लिखा हुआ है मोर देन 20 करोड़ से ज्यादा होगा तो। लेकिन कोई आपसे पूछे कौन कौन से सेक्शंस इसके अंदर आ सकते हैं, तो 80A ये याद कर लो, 80A अभी बाद में देखेंगे डिडक्शंस वगैरह। फिर आप बोलना 80A, फिर कहना 80IA सबसेक्शन 8, फिर बोलना 80IA सबसेक्शन 10, फिर लिखना जहां जहां 80IA 8 और 80I 10 का रेफरेंस लिया गया। फॉर एग्जाम्पल 80IA B, 80I B, 80I C, 80I D, 80I E, ten double A, और आखिर में लिखना 115 B A B subsection 6। इन सब का जो एग्रीगेट ट्रांजैक्शंस होगा, अगर वो 20 करोड़ को एक्सीड कर गया तो इन ट्रांजैक्शंस को बोल देंगे स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन। और एज पर सेक्शन 92 सी जहां जहां एफएमबी लिखा हुआ है उसकी जगह आर्म्स लेंथ प्राइस एएलपी के प्रोविजंस एप्लीकेबल हो जाएंगे। And this is the definition and treatment of the specified domestic transaction. देखो, जब मैंने आज की क्लास शुरू करी तो मैंने सेक्शंस लिखे थे, 92 टीच कर दिया, 92 ए टीच कर दिया, 92 बी टीच कर दिया, 92 बी ए टीच कर दिया, 92 सी पे आते हैं, 92 सी पे बेस प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है। अब हमें सारे इंग्रेडिएंट्स मिल गए, एएलपी कब लगाएंगे ये पता चल गया, 92 ए एसोसिएट एंटरप्राइज की डेफिनेशन पता चल गई, 92 बी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की डेफिनेशन पता चल गई, 92 B A specified domestic transactions की डेफिनेशन पता चल गई। अब एएलपी निकालना शुरू कर लेते हैं। अब एएलपी निकालना शुरू कर लेते हैं बेटा, तो वो कैसे निकाली जाएगी एएलपी, ध्यान से देखो आप, 92 सी वो कहते हैं, देखो ये मेथड्स दे रखी हैं 5, अदर मेथड्स तो स्पेशल केसेस में सीबीडीटी को पावर दे रखी है कि वो प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो वो कहते हैं ALP in relation to international transaction और specified domestic transaction shall be determined by any of the following, लेकिन कौन सा being the most appropriate method. इन, इन पांचों में जो सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा ये भी निकालना, इसलिए तो मैं कहता हूं एएलपी निकालना इजी नहीं है। ट्रांजैक्शंस को देख के पहले ये भी पहचानना, पहचानना जाता है कि which method is the most appropriate method.
मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दिखा दूँगा, अभी आपके स्टडी मेट में सॉल्व किया गया था, अभी नहीं दिखाऊँगा, मतलब बताता हूँ मैं उसके बारे में। एक क्वेश्चन के अंदर क्या कर रखा था, दो एएलपी दे रखी थी, एक तो एएलपी दे रखी थी सीयूपीएम मेथड से और एक एएलपी दे रखी थी रीसेल प्राइस मेथड से। अब सपोज करते हैं ये एक सौ दस रुपए दे रखी है, एक सौ बीस रुपए दे रखी है। उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए किया गया तो आपके स्टडी जो आपका सजेस्टेड आंसर है उन लोगों ने क्या किया, 110 प्लस 120 डिवाइड बाई 2 कर दिया और बोल दिया एक सौ पंद्रह रुपए एएलपी हो जाएगी, क्योंकि छह से कम होती हैं तो हम अर्थमेटिकल मीन लेते हैं। एब्सोल्युटली रॉन्ग। आप दो मेथड का मोस्ट अप्रोप्रिएट का मतलब होता है दो मेथड लग ही नहीं सकते हैं, एक बिजनेस पे एक ही मेथड लगेगा जो मोस्ट मोस्ट का मतलब any, any of the following. आपको देखना पड़ेगा इन दोनों में कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड है। वो धीरे धीरे अभी क्वेश्चंस करेंगे, समझ में आ जाता है कौन सा है। जब ग्रॉस प्रॉफिट मार्कअप दे रखा होता है तो क्रॉस, कॉस्ट प्लस मेथड होता है। जब हम चीजें खरीद के आगे बेचते हैं दो जगह से तो रीसेल प्राइस मेथड होता है। सेम चीज दो लोगों को बेची जा रही है तो कंपेरेबल अनकंट्रोल्ड प्राइस मेथड होता है। नहीं कर सकते हैं। अगर दो एएलपी डिफरेंट मेथड से दे रखी हैं तो फिर उसमें क्या करना पड़ेगा, एक ही बनेगी एएलपी, आपको देखना पड़ेगा which one is the most appropriate method. हाँ, एक ही मेथड लगाने से अगर एक से ज्यादा एएलपी निकल के आ रही हैं तो वो डेटा सेट बनाएँगे, छह, छह से ज्यादा एएलपी होंगी और छह से कम होंगी तो अर्थमेटिकल मीन ले लेंगे। ये बातें बच्चे गलती स्टडी मैट से जो बच्चे पढ़ते होंगे, मुझे कई बार ऐसा लगता है बेचारे कितने परेशान रहते होंगे, कितनी गलत चीजों को पढ़ के चले जाते होंगे वो। देखो मैंने यहाँ पे भी शुरुआत किया था तो मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड लिखा था। एक ही मेथड लगाने से अगर आपके निकल के आते हैं एक से, देखो मैंने यहाँ पे सीयूपीएम लिखा, कंपेरेबल अनकंट्रोल्ड प्राइस मेथड, और तीनों एएलपी जो मैंने निकाली, ये वाली, ये वाली और ये वाली, इसी मेथड से निकाली। ये गलती मत कर देना, मोस्ट का मतलब एक, एक से ज्यादा पॉसिबली नहीं हो सकता है। इसमें से जो सबसे अच्छा मेथड उस ट्रांजैक्शंस की नेचर को देख के होगा उस पर लगाया जाएगा। फिर उन्होंने सबसेक्शन 2 में लिखा कि अगर एक से ज्यादा एएलपी निकल के आती है तो उन्होंने कहा फिर कैसे निकालेंगे, तो बोले हम सरकार से कह रहे हैं कि रूल्स को प्रिस्क्राइब किया जाए, तो सरकार ने रूल्स बनाए उसके लिए, जो रूल्स मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं। छह या छह से ज्यादा एएलपी का रूल भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं, और अगर छह से कम एएलपी होंगी तो ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो जो तीसरा सेक्शन मैं इस समय पढ़ा रहा हूं 92 सी, उसके चार सेक्शंस हैं। एक तो 92 सी वन है, वो ये कहता है पाँच में से एक मेथड लगाओ। 92 सी सबसेक्शन 2 ये कहता है कि अगर आपकी एक से ज्यादा एएलपी मोस्ट अप्रोप्रिएट से निकल के आ रही है तो रूल्स की हेल्प लो, और रूल्स क्या कहते हैं, छह या छह से ज्यादा है तो रेंज निकाल लो, और छह से कम है तो अर्थमेटिकल मीन निकाल के तीन परसेंट का वेरिएशन देख लो। ये टू हो गए। अब मैं पढ़ा रहा हूं 92 थ्री।
92 3 में आपके लिए पढ़ा रहा हूँ, ध्यान से देखना। Arm's length price may be determined by assessing officer in certain cases. Assessee का काम खत्म, असेसी ने आईटीआर को फाइल कर दिया, एएलपी भी अपने हिसाब से निकाल दी, जो भी एएलपी उसने निकाली होगी, नहीं निकाली होगी तो जो एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस होगा उसके अकॉर्डिंग आईटीआर को फाइल कर दिया होगा। क्या जब असेसिंग ऑफिसर आपका असेसमेंट करता है, चाहे स्क्रूटनी असेसमेंट कर रहा हो, चाहे बीजीए कर रहा हो, चाहे इनकम एस्केपिंग असेसमेंट कर रहा हो, क्या असेसिंग ऑफिसर के पास पावर है वो एएलपी को निकाल के चेक करे एएलपी कितनी होनी चाहिए? तो इनकम टैक्स कहता है हम पावर देते हैं असेसिंग ऑफिसर के लिए, जब भी वो असेसमेंट करेगा तो वो एएलपी भी निकाल सकता है, लेकिन हर केस में नहीं, फिर तो हैरेसमेंट हो जाएगा। अगर कुछ ऐसे एविडेंसेस हैं, इंफॉर्मेशन हैं उसके पोजेशन में, तब तो क्या लिखा हुआ है, where the during the course of any proceedings for assessment of income, या तो income, income, income escaping assessment चल रहा हो या फिर आपका चल रहा हो असेसमेंट, एक मिनट बेटा, या फिर असेसमेंट चल रहा हो आपके लिए बेजमेंट या income scrutiny assessment during the course. Assessing officer is on, और देखो मैंने रेड से लिखा हुआ है, on the basis of material information और डॉक्यूमेंट्स इन हिज पोजेशन। आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में इस बात का बहुत ध्यान रखते हो कि पार्टी किसी भी तरीके से उसको हैरेसमेंट तो नहीं हो रहा है, किसी भी तरीके से उसको ईज ऑफ बिजनेस को कहते हैं उसमें तो डिफिकल्टी नहीं आ रही, क्योंकि अगर जो हमारे यहाँ ट्रांजैक्शंस करती हैं, क्योंकि एक पार्टी इफेक्ट होगी तो दूसरी पार्टी ऑटोमेटिकली अफेक्ट करेगी उस चीज से। तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के अंदर डेलिकेट इश्यूज होते हैं, इस बात का ध्यान रखा जाता है कि किसी भी तरीके से असेसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो साफ-साफ एक्ट में लिख दिया गया on the basis of material, और लिखा हुआ है मटेरियल इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट, सबसे बड़ी बात लिखी हुई है इन हिज पोजेशन, उसके पोजेशन में होनी चाहिए और उसके बेस पर उसने अपनी ओपिनियन बनाई हुई है। क्या इन, इन चार में से एक opinion A B C D में से द प्राइस चार्ज और पेड। जब भी मैं चार्ज और पेड बोलता हूं तो मैं समझता हूं तुम एग्जैक्टली समझ पा रही होगे। मैंने क्या कहा, इंडिया वाली इनकम को कम करना दोनों तरीके से पॉसिबल है। गुड्स को बेचते हो तो प्राइस चार्ज करते हो, कम प्राइस चार्ज कर लो। पेड, जब गुड्स को खरीदते हो तो पे करते हो तो ज्यादा पे कर दो, दोनों केस में इंडिया वाली इनकम कम हो जाती है। तो अगर आपने प्राइस चार्ज किया और पे किया इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के अंदर, अगर वो मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड नहीं लगाया गया है, अब मैंने फिर यहाँ पे बोल दिया, देखो अपनी बात को मैंने प्रूव कर दिया, मोस्ट एक, तुम दो कैसे लगा सकते हो? स्टडी मैट में अब पता नहीं उन्होंने सही किया नहीं किया सजेस्टेड आंसर्स के अंदर, सजेस्टेड आंसर्स में उन दोनों का उन्होंने ले रखा था अर्थमेटिकल मीन। इतनी बड़ी गलती कोई क्यों करेगा, कैसे कर सकता है?
तो वो, लेकिन ऐसा नहीं, उसको लगता है ये मेथड उसके पास पोजेशन में मटेरियल होना चाहिए और फिर उसको लगता है कि this method is not appropriate, तो वो क्या करेगा, स्क्रूटनी करने के दौरान या बेस असेसमेंट वो रोक देगा, वो पहले एएलपी निकाल लेता हूं मैं। या any information and documents relating to an international transaction have not been kept and maintained by assessee in accordance with the provisions of section 192(1) and rules made in this behalf. International transactions जब भी आप करते हो तो आपको books of account and document संभाल के रखने पड़ते हैं। ये बात 92 डी में रखी हुई है और ये पेपर में बहुत आता है सेक्शन। लेकिन अभी हम सी तक पहुँचे हैं, हम डी पे पहुँचेंगे तो मैं ये सेक्शन भी आपके लिए करवाऊँगा। देखो 92 डी सब सेक्शन 1 में क्या लिखा हुआ है, Every person who has entered into an international transaction or specified domestic transaction shall keep and maintain such information or document in respect thereof as may be prescribed. सरकार ने कहा रूल्स बनाएँगे हम, रूल्स उसमें बताएँगे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह मेंटेन करने हैं और आपको वो रखने पड़ेंगे सवाल संभाल के अपने पास। डिटेल में बाद में देखेंगे इसके लिए। तो अगर उसके पास ऐसे सबूत हैं और पता चल जाए असेसिंग ऑफिसर को कि उसने उन डॉक्यूमेंट्स के लिए जो जरूरी हैं संभाल के नहीं रखा हुआ है, तो उसको लगेगा कुछ गड़बड़ है, हो सकता है इसने एएलपी गलत तरीके से निकाली है, इसलिए इसने डॉक्यूमेंट संभाल के नहीं रखे, और उसके पास पावर आ जाएगी, वो असेसमेंट की ड्यूरेशन एएलपी निकाल सकता है। या फिर the information और data use in computation of arm length price it not reliable और द करेक्ट. एएलपी निकालने के लिए जो उसने डेटा यूज किया था, इंफॉर्मेशन यूज की थी, हम, हम, हम जो भी जितने भी निकालते हैं एएलपी, तो हमें पिछले हमें चाहिए होते हैं रिकॉर्ड्स, इससे कितना ट्रांजैक्शंस किया, उससे कितना ट्रांजैक्शंस किया। अगर असेसिंग ऑफिसर के पोजेशन में ऐसे सबूत हैं जिससे लग रहा है जो इंफॉर्मेशन एएलपी निकालने के लिए यूज आती है वो इनकरेक्ट is not correct, तो वो आपकी एएलपी निकाल सकता है। और चौथा case, assessee has failed to furnish within specified time any information or documents with he required to furnish by a notice issued under section 92 to 3. तो 92 डी वन में लिखा हुआ है बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करोगे, और 3 में लिखा हुआ है कि जब भी उनको डिमांड किया जाएगा तो 30 दिन के अंदर आपको फर्निश करना पड़ेगा। असेसिंग ऑफिसर आपका वो स्क्रूटनी कर रहा है, वो एएलपी नहीं निकाल रहा है, लेकिन वो डॉक्यूमेंट्स आपके चेक करना चाहता है। आपने डॉक्यूमेंट्स के उसने डिमांड किया और डॉक्यूमेंट्स आपने रखे ही नहीं थे अपने पास संभाल के, उसके पास सबूत आ गया कि आपने संभाल के नहीं रखा है, वो आपका एएलपी कर देगा। सपोज करते हैं डॉक्यूमेंट्स आपके पास थे, लेकिन जब आपके पास नोटिस आया कि आप इस सेक्शन के अंदर की अपने डॉक्यूमेंट्स को आप हमें दो, और आपने 30 दिन के अंदर डॉक्यूमेंट्स को नहीं दिया, तो वो समझ जाएगा कुछ गड़बड़ है, उसके पास पावर आ जाएगी, वो आपकी एएलपी कर सकता है। ये चारों केस ढंग से याद कर लेना। असेसिंग ऑफिसर कब कब एएलपी असेसमेंट की ड्यूरेशन निकाल सकता है। पहली बात लिख के आनी पड़ेगी, on the basis of material document information in his possession, he is of the opinion.
प्राइस जो चार्ज किया गया था या पे किया गया था वो मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड के अकॉर्डिंग नहीं निकाला गया था। जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स और डॉक्यूमेंट्स उसको मेंटेन करने थे, कीप करने थे 92 डी वन के अंदर, वो उसने मेंटेन नहीं किए थे। जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह उसने मेंटेन किए थे उनको जब भी डिमांड किया गया तो उसने 30 दिन के अंदर उनके लिए फर्निश नहीं किया। और तीसरी बात, तीसरी बात कि जो उसने डेटा यूज किया था इंफॉर्मेशन एएलपी को निकालने के लिए वो इनकरेक्ट थी। अगर इस बात का उसके पास मटेरियल इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स पोजेशन में है, हाथ में है, तब वो आपके लिए एएलपी को निकालना शुरू कर सकता है। Assessing officer may proceed to determine the arm's length price in relation to the said international transaction or specified domestic transactions on the basis of material information document available with him. तो उसके पास जो इंफॉर्मेशन होगी उसके बेस पे कहेगा मैं एएलपी निकालूंगा। लेकिन हम ये बार-बार पढ़ के आ रहे हैं अभी चैप्टर में, जब भी असेसी के खिलाफ कोई काम होता है तो असेसी को अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दी जाती है। Provided that opportunity shall be given by assessing officer by serving a notice calling upon a show cause why the ALP should not be so determined on the basis of material or information document in his possession. वो क्या कहता, देखो मेरे पास ये इंफॉर्मेशन है और इन चार में से किसी एक में आप फॉल कर रहे हो, मैं आपकी एएलपी निकालना चाहता हूं, शो कॉज नोटिस, तुम मुझे जवाब दो कि तुम्हारा असेसमेंट क्यों ना किया जाए। और फोर तो बहुत जरूरी कर लेना, पेपर में आ चुका है, थर्ड पेपर में नहीं आया हुआ है, फोर्थ पेपर में आया। तो 92 सी के दो हिस्से हैं, 92 सी थ्री के दो हिस्से हैं। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये एक ही सेक्शन में क्यों डाले गए। जो पहले दो सेक्शन है वो ये बात करता है एएलपी कैसे निकाली जाए, एक से ज्यादा एएलपी में तो क्या करेंगे, और ये बात करता है असेसिंग ऑफिसर कब एएलपी, दोनों में रिलेशन नहीं है कुछ। वो एएलपी निकालने के मेथड की बात कर रहा है, तो 92 सी में नहीं डालना चाहिए था, इसके लिए डाल दिया गया तो मैं पढ़ा रहा हूं। लेकिन एक सेक्शन में वो बातें होती हैं जो उससे रिलेटेड होती हैं, जैसे 92 ए के हमने पढ़ा, 92 1, फिर 92, 90, 92 2 पढ़ा, फिर 92 2 ए पढ़ा, फिर 92 3 पढ़ा, ये सारे एप्लीकेबिलिटी से रिलेटेड थे। 92 ए के हमने दो करे, दोनों एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस के थे, तो एक ही सेक्शन के सब सेक्शन आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं कई बार। थ्री में असेसिंग ऑफिसर को पावर दी गई है, वो एएलपी कब निकाल सकता है, लेकिन फोर में जो बात की गई है वो तो बहुत ही जबरदस्त है। फोर में कहा गया है अगर असेसिंग ऑफिसर ने एएलपी निकाल दी तो उसकी इनकम इंक्रीज कर जाएगी, हाँ इंक्रीज करेगी, तो बढ़ी हुई इनकम में से किसी भी तरीके का डिडक्शंस का बेनिफिट या टेन डबल ए का बेनिफिट असेसी को नहीं दिया जाएगा। इस एग्जाम्पल को मैं समझाता हूं, इस एग्जाम्पल को आप समझने की कोशिश करो। मैं आपको पढ़ा रहा हूं सेक्शन 92 सी सबसेक्शन 4, 92 सी सबसेक्शन 4, ये सी लिख देता हूं ऐसे करके, और इसका मैं नाम देता हूं कॉन्सिक्वेंसेस।
if ALP is determined by assessing officer. 92C subsection 3 में दे रखा है ALP by assessing officer. 92C4 का मैं अपनी तरफ से हेडिंग बना रहा हूँ consequences if ALP determined by assessing officer, और ये पेपर में आ चुका है, ढंग से कर लेना। अब सपोज करते हैं एक इंडिया के अंदर ए लिमिटेड और ये बी इनकॉर्पोरेशन, ट्रांजैक्शंस हुआ, प्रॉपर ट्रांजैक्शंस, इसने अपनी इनकम को डिस्क्लोज किया, इसने कहा मेरी 60 लाख रुपए इनकम है, और इसकी जो यूनिट थी वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन में थी। सपोज करते हैं इसकी, इसने 60 लाख रुपए इनकम दो तरीके से अपना शो किया, इनकम ए दिखाई इसने 50 लाख रुपए की, इनकम बी दिखाई इसने 40 लाख रुपए की अपनी। जो 50 लाख वाली थी वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन वाली थी, ध्यान से सुनना। और साथ में जो यूनिट थी ये वाली, ये एसईजेड में लोकेटेड भी थी, जिससे वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करता था वो एसईजेड में लोकेटेड थी। तो इसने कहा कि मेरी जीटीआई हो गई 90 लाख रुपए की, और इसने क्या किया, डिडक्शन क्लेम कर लिया under section ten double A, 50 lakh का डिडक्शन क्लेम कर लिया, तो टोटल इनकम दिखा दी 40 लाख रुपए। असेसिंग ऑफिसर ने 92 थ्री लगा के एएलपी लगा दी, और एएलपी लगाने से इंडिया वाली इनकम को इंक्रीज कर दिया गया। तो जब असेसिंग ऑफिसर ने आपकी इनकम निकाली तो जो पहली इनकम थी वो 10 लाख रुपए से आपकी बढ़ा दी गई, 60 लाख रुपए कर दी गई, और ये 40 लाख रुपए आपकी इनकम है। तो 1 करोड़ रुपीस आपकी इनकम निकल के आ गई। अब यहाँ से जब डिडक्शन टेन डबल ए का मिलेगा तो बोलेगा मुझे 60 लाख का दो, क्योंकि स्पेशल इकोनॉमिक जोन में जो भी बिजनेस से आप एक्सपोर्ट करते हो 100% का मिलता है। वो कहते हैं नहीं, हम 50 लाख का ही आपको देंगे। अब आपकी टोटल इनकम 50 लाख रुपए। बोले अपने आप अगर आप सही एलपी निकाल देते तो हम 60 लाख का बेनिफिट देते, आपकी इनकम 50 लाख, क्योंकि आपने सही खुद नहीं निकाला। असेसिंग ऑफिसर अगर एएलपी की वजह से आपकी इनकम को बढ़ाता है तो जो इनकम बढ़ गई उसमें से ना तो eighty C to eighty U का बेनिफिट मिलेगा, ना टेन डबल ए का बेनिफिट दिया जाएगा। तो अभी भी डिडक्शन 5 लाख रुपए का मिलेगा। हालाँकि वो लॉजिक दे सकता है, जब आपने मेरा एसईजेड वाला प्रॉफिट 60 लाख रुपए कर दिया तो एसईजेड बिजनेस से मुझे 100% बेनिफिट मिलता है, मुझे आप 60 लाख रुपए का बेनिफिट दो। वो कहेगा नहीं, मैं सेक्शन लगा रहा हूँ 92(4, और 92(4 में साफ-साफ लिखा हुआ है जो बढ़ी हुई इनकम होगी उसमें से टेन डबल ए का और एट्टी सी टू एट टू का बेनिफिट नहीं दिया जाएगा।
तो क्या कहते हैं, where an arm's length price determined by the assessing officer, he may compute the total income of the assessee having regard to the ALP. अगर वो एएलपी निकालता है तो फिर इनकम भी निकालेगा, डेफिनेटली इनकम बढ़ रही होगी तो निकालेगा, लेकिन, लेकिन no deduction under section ten double A और chapter six A shall be allowed in respect of the amount of income by which total income of assessee is enhanced. जो पुराना उसने शो किया था उसमें से तो मिलेगा, लेकिन जो एनहेंस करी है और किस वजह से, after computation of income under this subsection. जब एएलपी निकालने के बाद असेसिंग ऑफिसर आपकी इनकम को बढ़ा देगा तो जो बढ़ी हुई इनकम होगी, एनहेंस्ड इनकम होगी, उसमें से किसी भी तरीके का डिडक्शन अलाउ नहीं किया जाएगा। दूसरा पॉइंट तो बहुत ही प्यारा है, दूसरा पॉइंट भी समझो, पहले एग्जाम्पल उसके बाद मैं सेकंड प्रोवाइजो टीच कर रहा हूं, to section 92 C sub section 4 का। सेकंड प्रोवाइजो क्या कहता है, अब मैंने यहां पे लिखा ए लिमिटेड और यहां पे लिखा बी लिमिटेड। अब सपोज करते हैं मनी बोरोड, पैसा बोरो किया गया था, अब उस पर इंटरेस्ट पे किया जा रहा है। अब इंटरेस्ट भी अगर आप पे करते हो इंटरनेशनल पे तो इस पे भी एएलपी लग सकती है, हाँ सर एएलपी लग सकती है। अब जो इंटरेस्ट पे किया गया था वो सपोज करते हैं, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, 10 लाख रुपए इंटरेस्ट पे किया गया था और टीडीएस माइनस कर लिया गया at the rate of 5% 50,000 रुपए और पे कर दिया गया 9,50,000। जब आपने 10 लाख रुपए इंटरेस्ट पे किया तो इंटरेस्ट टीडीएस नॉन रेसिडेंट के केस में 5% मैं अज्यूम कर रहा हूं, 195 के अंदर जो टीडीएस का रेट था 5% था और 10 लाख का 5% 50,000 रुपए टीडीएस माइनस किया गया और 950 दे दिया गया। असेसिंग ऑफिसर ने लगा दिया 92 सी सब सेक्शन 3, उसने कहा जो आपने इंटरेस्ट पे किया है वो आपका गलत है, मैं इसकी एएलपी लगाऊंगा और एएलपी लगाने के बाद निकल के आई एएलपी 8 लाख, जो इंटरेस्ट पे होना चाहिए था वो 8 लाख रुपए पे होना चाहिए था। तो जब आप इंटरेस्ट 8 लाख रुपए पे करते तो income of A limited will be increased by rupees 2 lakh. क्या ये समझ में आया? जो आपने 10 लाख खर्चा दिखाया उसकी जगह 8 लाख रुपए खर्चा दिखाते तो आपकी इनकम 2 लाख रुपए से इंक्रीज कर जाती। हाँ सर, डेफिनेटली इनकम 2 लाख रुपए से इंक्रीज कर जाती। ये तो वो इंक्रीज कर देगा और इस इनकम में से कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसमें से eighty C to eighty U not allowed, ये हम फर्स्ट प्रोवाइजो में पढ़ चुके हैं, जो इनकम बड़ी होगी। टेन डबल ए का बेनिफिट नॉट अलाउड, ये हम पढ़ चुके हैं। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, अब बी लिमिटेड अप्रोच करता है, B limited sir A assessing officer के पास आता है, बोला देखो जब मुझे पेमेंट 10 लाख का आपने माना तो टीडीएस पांच पचास हजार रुपए था, लेकिन आप मेरे पार्टनर से ये कह रहे हो कि ये खर्चा केवल 8 लाख रुपए का होना चाहिए था, आपने 2 लाख रुपए इनकम बढ़ा दी, तो फिर जो मेरा टीडीएस आठ होना चाहिए था वो केवल चालीस हजार रुपए टीडीएस होना चाहिए था ना, पर आपने मेरा टीडीएस पचास माइनस कर लिया है, दस हजार रुपए टीडीएस मुझे वापस करो आप। समझो आप, जब आप ये कह रहे हो ट्रांजैक्शंस की सही वैल्यू आठ लाख है, इससे इंडिया वाली इनकम आप दो लाख रुपए से बढ़ा रहे हो, तो फिर जो मेरा मिलना चाहिए था वो आठ लाख, आठ लाख का पांच परसेंट चालीस हजार, मेरा टीडीएस चालीस माइनस होना चाहिए था, पचास माइनस है, मैं तो अपना दस हजार रुपए रिफंड क्लेम करूंगा। तो फिर इनकम टैक्स में क्या लिख दिया गया, provided further that, second proviso, where the total income of associated enterprises. अब अभी तक हम बात एंटरप्राइज की कर रहे थे, अब बात कर रहे हैं एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस की। लैंग्वेज को पढ़ना सीख गए तो जिंदगी में टीचर की रिक्वायरमेंट ही खत्म हो जाएगी। मैं हमेशा हर बच्चे से ये बोलता हूं, टीचर अभी भी कई बार आप भी मुझे फोन करोगे, यू आर मोस्ट वेलकम, जब प्रैक्टिस में आओगे आप में से कोई तो फोन करो और मैं आपको इंटरप्रिटेशन करके बताऊंगा लैंग्वेज का क्या इंटरप्रिटेशन है, लेकिन खुद भी सीख गए तो मजा आ जाएगा। Is computed under this subsection on determination of the ALP. तो आपने एसोसिएट एंटरप्राइज की इनकम को कंप्यूट किया, pay to another associate enterprise, जो दूसरे एंटरप्राइज को आपने पे किया था उसकी इनकम को कंप्यूट किया, from which, from which tax has been deducted और was deductible under the provision chapter seventeenth B. Seventeenth B का मतलब ही हो गया TDS chapter. Total income associated enterprise की निकाली गई एएलपी जो आपने पे करी थी दूसरे एंटरप्राइज को, जिसपे आपने, आपने टीडीएस माइनस किया था, माइनस होना चाहिए था। अब देखना income of other associated enterprise, दूसरा वाला शैल नॉट बी रिकम्प्यूटेड, उसका मतलब ही उसका टीडीएस दोबारा नहीं निकाला जाएगा। Shall not be recomputed by reason of determination of the ALP, क्योंकि पहले की एएलपी से आपने इनकम को रिकम्प्यूट किया है, इसलिए दूसरे की इनकम को रिकम्प्यूट नहीं किया जाएगा। बी लिमिटेड से कहा जाएगा आपकी इनकम तो हम दस लाख रुपए ही मानेंगे और इंडिया से आपकी इनकम है तो हम इसमें पचास हजार रुपए का टीडीएस माइनस करेंगे। हम रिकम्प्यूट केवल इंडिया वाली इनकम को करेंगे, दूसरे एसोसिएट एंटरप्राइजेस की इनकम को जो अदर है, इंडिया से बाहर है, जो नॉन रेसिडेंट है, उसकी इनकम को रिकम्प्यूट नहीं करेंगे। मतलब इसका इंटरप्रिटेशन यही हो गया, आपका टीडीएस पचासी रहेगा, आपका टीडीएस चालीस करके आपको दस हजार रुपए का रिफंड नहीं दिया जाए। तो नाइंटी टू सी के चार सेक्शन, नाइंटी टू सी वन में मेथड्स लगाओ, नाइंटी टू सी टू में मोस्ट अप्रोप्रिएट लगाओ और एक से ज्यादा निकल के आती हैं तो रूल्स देखो। रूल्स के अंदर छह या छह से ज्यादा एएलपी, छह से कम एएलपी जो कर चुके हैं। नाइंटी टू सी सबसेक्शन थ्री असेसिंग ऑफिसर के पास कब कब एएलपी निकालने के पावर है, तो अगर उसके पोजेशन में डॉक्यूमेंट्स है, मटेरियल है, इंफॉर्मेशन है और चार में से एक केस फॉल करता है तो वो एएलपी निकाल सकता है। लेकिन सब सेक्शन 4 पेपर में आ चुका है और सब सेक्शन 4 ये कहता है अगर एएलपी के बेस पे वो इनकम को रिकम्प्यूट कर रहा है तो जो इनकम एनहेंस की जाएगी, इंक्रीज की जाएगी, असेसी की इंडिया वाले उसमें से eighty C two, eighty O, ten double A का बेनिफिट नहीं मिलेगा। और दूसरी बात वो ये कहता है, दूसरी बात ये कहता है कि जो इनकम इंडिया से बाहर पे की गई थी उसको रिकम्प्यूट नहीं करेंगे। इसका इंटरप्रिटेशन यही हो गया, जो टीडीएस उसका माइनस हो चुका था वो माइनस हो चुका था, उस टीडीएस को किसी भी तरीके से रिकम्प्यूट नहीं किया जाए। आने के मतलब ये सेक्शन तो आपको 15 से 20 नंबर दे के जाएगा, ये चैप्टर तो कुछ ना कुछ तो आएगा ही आएगा इससे। बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे हो, बस डाउट्स आप लोग नहीं पूछते हो। बोलिए बेटा, 92 सी में मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ा दिया, बताइए आपके लिए कोई डाउट हो तो बेटा बोलो। आगे चलते हैं बेटा, ये सेक्शन पूरा तो नहीं हो पाएगा लेकिन जितना हो पाएगा, ये पेपर में दो बार आ चुका है, ये दो बार आ चुका है। 92 C A reference to TPO transfer pricing officer, ये पेपर में दो बार आ चुका है। देखो दिखाता हूं मैं क्वेश्चंस, देखो बेटा, where any reference is made to the by the assessing officer to the TPO under section 92C। कितने नंबर का क्वेश्चन आया है? ये आया हुआ है आपके लिए, दो क्वेश्चन करने हैं, 5 नंबर का क्वेश्चन आया हुआ, एक बार और भी आया हुआ है, वो मिल जाएगा वो, लेकिन एक बार और भी आया हुआ है बेटा, ये क्वेश्चन आया हुआ है। देखो जो क्वेश्चन मैंने आपको एसोसिएट एंटरप्राइज वाला कहा था, इस कब का क्वेश्चन है, ये कौन से ईयर का है? नाइन जून 2019 का क्वेश्चन है बेटा, ये वाला क्वेश्चन 8 मार्क्स का क्वेश्चन है, 4 पार्ट्स हैं और ईच 2 मार्क्स का। क्या लिखा है, एक ही करवाऊंगा। Beer limited Delhi has 12 directors, of which 7 directors are appointed by Line Trade SA of France along with its subsidiaries located in the US and the Europe. Delhi की एक कंपनी थी, उसमें 12 डायरेक्टर्स थे और 7 डायरेक्टर्स किसी दूसरे ने अपॉइंट करे हैं, तो बताओ वो एसोसिएटेड हैं या नहीं है।
इन पर ट्रांसफर प्राइसिंग लगेगा या नहीं लगेगा। मोर देन हाफ, बारह का आधा छह, छह से सात, मोर देन हाफ हो गई। अगर मोर देन हाफ से ज्यादा डायरेक्टर्स किसी दूसरे एंटरप्राइज ने आपके उसमें अपॉइंट किए हुए हैं, तब उसको कहा जाता है एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज। और अगर एसोसिएटेड एंटरप्राइजेज हैं तो ट्रांसफर प्राइसिंग के प्रोविजंस एप्लीकेबल हो जाएंगे। तो जो कुछ पढ़ रहे हो वो पेपर में मिलने वाला है, जो अब मैं पढ़ा रहा हूं वो पेपर में आया हुआ है, उसको कहा जाता है reference to the transfer pricing officer section 92 C A। आज की क्लास का आखिरी सेक्शन है, जितना पढ़ा पाऊंगा उतना पढ़ा दूंगा, बाकी कल मैं फिर यहीं से कंटिन्यू करूंगा। असेसिंग ऑफिसर ने 92 सी, 92 सी सबसेक्शन 3 में जो पावर दी गई है कि आप during the course of proceedings आप एएलपी निकाल सकते हो, हालांकि कुछ कंडीशंस थी उसके बाद वो कंडीशन सपोज करते हैं सेटिस्फाइड है असेसिंग ऑफिसर ने कहा मैं तो एएलपी निकालूंगा, बट जो कॉम्प्लिकेशंस थे केस के अंदर असेसिंग ऑफिसर को लगा I am not able to compute the ALP, मैं खुद नहीं निकाल पाऊंगा, I need the help of a specific officer जो इस फील्ड का एक्सपर्ट होना चाहिए। तो 92 सीए असेसिंग ऑफिसर को पावर देता है, वो केस रेफर कर सकता है टीपीओ के लिए, ट्रांसफर प्राइसिंग ऑफिसर के लिए। तो where any assessee has entered into an international transaction or specified domestic transaction and assessing officer considers it necessary, it is necessary or expedient so to do, he may refer the computation of ALP to the TPO. अगर उसको लगता है जरूरी है, केस के जो आपके फैक्ट्स हैं उसके हिसाब से आपको लगता है, तो ही मे रेफर। लेकिन ये क्वेश्चन भी 2 नंबर का बनता है, जब भी आप वैल्यूएशन ऑफिसर को भी रेफर किया तो परमिशन ली गई थी वहां पे। जब भी आप कोई काम करते हो you need the permission of the bosses with the previous approval of the commissioner. आप कमिश्नर की परमिशन लेके केस रेफर कर सकते हो टीपीओ के लिए। तो पहले वाले उसमें तो रेफरेंस दिया गया है सबसेक्शन 1। सबसेक्शन 2 क्या कहता है, जब टीपीओ के लिए आप केस रेफर करोगे तो सबसे पहले वो असेसी को नोटिस भेजेगा। वो कहेगा भाई साहब मेरे पास एक आया है केस जिसमें एएलपी निकालने के लिए कहा गया, मैं ये मानता हूं तुम ईमानदार आदमी हो, तुम वो एविडेंस मुझे प्रोवाइड करो जो तुम अपने एएलपी के सपोर्ट में देना चाहते हो, मैं एएलपी निकालते समय उनको कंसीडर करना चाहता हूं। तो where a reference is made to the TPO, TPO shall serve a notice on assessee requiring him to produce or cause to be produced on a date to be specified. ये सब बेफालतू की चीज होती है। Not requiring him to produce.
Any evidence on which the assessee may rely in support of the computation made by him. तो आप अपने सपोर्ट में, अपने एएलपी के सपोर्ट में जो भी डॉक्यूमेंट्स देना चाहते हो उनके लिए आप फर्निश कर दो, जो भी एविडेंस देना चाहते हो, क्योंकि मैं आपकी एएलपी को निकालने से पहले आपको मौका दे रहा हूं। आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन, टीपीओ से रिलेटेड दोनों क्वेश्चंस इन्हीं दो सेक्शन से आए हुए हैं। ये दो सेक्शंस क्या कहते हैं, ध्यान से सुनो। जैसे कि जब भी आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में जाते हो तो एक रिपोर्ट आपको फाइल करनी पड़ती है, उस रिपोर्ट को कहते हैं सेक्शन 92 ई की रिपोर्ट, थ्री सी ई बी, ये फॉर्म नंबर होता है। इस फॉर्म में आप एक अकाउंटेंट से रिपोर्ट लेते हो, इस रिपोर्ट को आप फाइल करते हो और इसमें सारे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स होती है जो ड्यूरिंग द ईयर आपने एंटर करे थे। तो 92 ई अभी पढ़ाऊंगा, हम सी ए पे चल रहे हैं, सी के बाद डी पे आएंगे, फिर डी के बाद ई पे आएंगे। और 92 ई में एक फॉर्म होता है थ्री सी ई बी, इसमें फॉर्म में आपको एक अकाउंटेंट से उन सारे ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स फर्निश करनी पड़ती है जो ड्यूरिंग द ईयर जिसमें आप एंटर करे थे। अब असेसिंग ऑफिसर ने कहा इसमें से एक ट्रांजैक्शन लिया उसने, सपोज करते हैं पहला वाला, पहला तीन ट्रांजैक्शन उसने दिए थे अपने, उसने इसकी रेफर कर दिया टीपीओ के लिए कि आप इसकी एएलपी निकाल के बताओ। बोले दो और तीन में तो मुझे डाउट नहीं लग रहा है, लेकिन आप इसकी एएलपी मुझे निकाल के बताओ, एएलपी कितनी हो, और केस रेफर कर दिया। जब टीपीओ डीप में गया एएलपी निकालने के लिए, उसको पता चला एक और भी केस था जिसको उसने डिस्क्लोज ही नहीं किया था फोर के अंदर, वो एक इंटरनेशनल और में भी गया था, इसको 92 ई की रिपोर्ट में इंक्लूड ही नहीं किया गया था। वो समझ गया इसमें कुछ हेरा फेरी है, वो कहता है मैं इसकी भी एएलपी निकालूंगा। असेसी कहेगा तुम्हें रेफर ही नहीं किया गया है, क्योंकि 92 सी ए सबसेक्शन 1 में ये लिखा हुआ है पहले असेसिंग ऑफिसर रेफर करेगा, उस रेफर के बाद ही निकाला जाएगा बेटा आपके लिए। तुम्हें रेफर ही नहीं किया गया, जब तुम्हें रेफर ही नहीं किया गया तुम कैसे एएलपी निकाल सकते हो। तो 92 सी ए सबसेक्शन 2 बी के अंदर पावर दे दी गई। Where in respect of an international transaction, the assessee has not furnished the report under section 92E. And such transaction comes to the notice of the TPO during the course of the proceedings. और टीपीओ जब एक एएलपी निकाल रहा था उसको वो ट्रांजैक्शंस मिला तो 92E की रिपोर्ट में इंक्लूड नहीं किया गया था। The provisions of this chapter shall apply as if such transaction is an international transaction referred to him under subsection 1. हम ये मानेंगे इसको बाय डिफॉल्ट रेफर किया गया था।
दोबारा रेफरेंस की जरूरत नहीं है, एक बार रेफर कर दिया। जैसे हमने वो किया था इनकम एस्केपिंग असेसमेंट में। इनकम एस्केपिंग असेसमेंट में अगर असेसी को नोटिस, पहले एक नोटिस निकालना पड़ता है, फिट केस है, और प्रोसीडिंग शुरू कर देता है, फिर फर्दर कोई इनकम ऐसी मिलती है जो कि इनकम एस्केप कर गई थी, तो पहली बार अगर आपने नोटिस भेज दिया है तो बाकी इनकम्स के लिए नोटिस भेजना जरूरी नहीं होता है। वही यहाँ पे है, एक केस रेफर कर दिया असेसिंग ऑफिसर ने, फिर कोई ऐसा केस मिला जो 92 ई की रिपोर्ट में नहीं लिखा हुआ है, तो अगर टीपीओ चाहे तो उसकी एएलपी निकाल सकता है। ऑटोमेटिक रेफरेंस मान लिया जाएगा कि सबसेक्शन 1 में रेफर किया गया था। और एक वन क्या कहता है, two A, where any other international transactions comes to the notice, other का मतलब जो रेफर किया उसके अलावा, comes to the notice of the TPO during the course of the proceeding before him, the provisions of this chapter shall apply as if such other international transaction is an international transaction referred to him under subsection 1. अब जो उसने किए थे मेंशन वो उसकी बात कर रहा है, तीसरे वाले को रेफर किया गया था, उसको 2 में भी लगता है डाउट है, 2 का भी मुझे एएलपी निकालनी चाहिए। असेसी कहेगा कि आपको 3 की एएलपी निकालने को बोला गया, आप इस वाले की एएलपी क्यों निकाल रहे हो? हाँ, जो मैंने 92 ई में नहीं लिखे आप उनकी निकाल सकते हो, वो टू बी में दे रखे हैं। बोला टू ए को पढ़ो, टू ए में लिखा हुआ है जो रेफर किया गया उसके अलावा भी मैं किसी और की चाहूँ तो निकाल सकता हूँ। इन दोनों में डिफरेंस समझ लेना। 92 C two A 92 E report की बात नहीं कर रहा है और 92 C A two B E report की, 92 ई वाली रिपोर्ट की बात कर रहा है। 92 सी ए टू ए कह रहा है कोई भी ट्रांजैक्शन उसकी निगाह में आता है वो उसकी एएलपी निकाल सकता है। और टू बी ये कहता है वो ट्रांजैक्शन जो रिपोर्ट में मेंशन नहीं है वो उसके पास उसको दिखाई पड़ता है कि इसको मेंशन नहीं किया गया था, उसकी एएलपी निकाल सकता है। तो जब भी कभी भी एक बार रेफर कर दो तो बार-बार फर्दर रेफरेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, वो किसी और ट्रांसफर प्राइसिंग ट्रांजैक्शंस की, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की एएलपी निकाल सकता है। और कोई 92 ई में अगर मेंशन नहीं किया गया था वो भी उसकी अगर पता चलता है उसकी एएलपी भी निकाल सकता है। The first is 92 C A subsection two A and other is 92 C A subsection two B. दो बार इन दोनों सेक्शन पे बेस क्वेश्चन आया हुआ है और यही आया हुआ है कि जब भी रेफर किया जाएगा टीपीओ को तो जो केस रेफर किया गया क्या उसके अलावा किसी और केस की वो एएलपी निकाल सकता है। आपको इन दोनों सेक्शंस का हवाला देके आंसर लिखना पड़ेगा। आज के लिए बेटा इतना ही।